हेलो दोस्तों, मैं Jitendra शर्मा, बिहार Testbook पे आप सभी लोगों का स्वागत है और I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे हों। तो सब लोग तैयार हैं आज के संग्राम के लिए। तो कल मज़ा आया था पढ़ने में? कल मज़ा आया था कि नहीं, पहले बताइए। कल मज़ा आया था सबको? कल तो जो है रिवीजन करा दिया था मैंने। और भाई कभी-कभी हम लोग भी छुट्टी पे भी अब रहते हैं, ऐसा नहीं है। अब 26 जनवरी को पूरा ऑफिस बंद था, ठीक है, और फिर भी हमने क्लास अरेंज कराया आपका, ठीक है। तो कम से कम जो है मैं देख रहा था तो कुछ कह रहा था कि उसमें अरे सर ये तो रिकॉर्डिंग चल रहा है, अरे भाई रिकॉर्ड <laughs> बहुत सारी चीज़ें जो है, अरे क्यों कह रहा, कुछ तो कह रहा था क्वेश्चंस नहीं बन रहा है। तो ठीक है, मैं सबका सबका मैं सबका चैट देख रहा था कल जो है, कल पूरा चैट देख रहा था बैठे, और आ, कहीं ना कहीं अंदर अंदर मुस्कुरा भी रहा था मैं कि हाँ ठीक है, बच्चे सब जो है पूरी तरह से करने आए हैं, ठीक है ना। चलिए, तो बहुत अच्छा लगा कल आप लोग मतलब पूरी तरह से जी जान से मतलब आंसर दे रहे थे, तो बहुत अच्छा लगा था मुझे, ठीक है। तो चलिए, तो आज तो लाइव है, आज तो सब लोग लाइव है। तो सुप्रिया कुमारी एंड रूपा सिंह और दीप्तांश कुमार जी, वर्षा जी, नेहा खान जी। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने कहा कि आ, सर एनसीईआरटी से भी हमें करा दीजिए। तो मेरा टारगेट क्या है कि हर सैटरडे नौवा का एनसीईआरटी जैसे हिस्ट्री ले लिया, अब नौवा का ज्योग्राफी ले लेंगे, नौवा का पॉलिटी ले लेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से हम लोग जो है एक एक एनसीईआरटी को कवर करते चलेंगे, ठीक है ना, ताकि अगर एग्जामिनर ने एनसीईआरटी से क्वेश्चन अगर पूछ दे तो हम लोग तैयार हैं कि आप एनसीईआरटी से भी पूछेंगे तो हम बिल्कुल तैयार रहेंगे। आप मतलब मैं अपने स्टूडेंट को कहीं से भी मात नहीं खाने दूंगा, ये वादा है आपसे, ये वादा है आपसे, ठीक है ना। चलिए तो स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो आज दो घंटे की क्लास है, एनसीईआरटी पे फोकस करेंगे, आराम आराम से पढ़ेंगे, चीज़ों को समझेंगे, क्योंकि नौवीं क्लास की जो एनसीईआरटी है उसमें जो सबसे ज़्यादा वर्ल्ड हिस्ट्री के क्वेश्चन ज़्यादा है, ठीक है ना। पूरा वर्ल्ड हिस्ट्री भरा पड़ा है नौवीं के एनसीईआरटी में। तो भाई आपका सहयोग चाहिए, लास्ट तक टिके रहोगे ना, ये वादा करते हो ना कि लास्ट तक टिके रहोगे, तो वादा है करते हो कि लास्ट तक टिके रहोगे तो बनेगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जी हाँ दोस्तों, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि बास्टिल जेल पर तीसरी रियासत के हमले ने को हवा दी थी। चलिए आंसर कीजिएगा। तो जी हाँ दोस्तों, अगर यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा। चलिए जल्दी से पढ़ाइएगा तो तेज से। रुक जाइए जरा, मैं ले लूँ, दोबारा से ले लूँ, क्योंकि आ, ये ले पेन तो लिया ही नहीं मैंने। चलो तो यहाँ पे क्वेश्चंस क्या कह रहा है आपसे, क्वेश्चंस कह रहा है मेरे भाई, क्वेश्चंस कह रहा बास्टिल जेल पर, जी हाँ दोस्तों, तीसरी रियासत के हमले ने हवा दी थी, यही ना कह रहा है। जी हाँ दोस्तों, जिस वक्त नेशनल असेंबली संविधान का प्रारूप तैयार करने में व्यस्त थी, पूरा फ्रांस आंदोलित हो रहा था, फ्रांस आंदोलित हो रहा था। कड़ाके की ठंड के कारण फसल मारी गई थी और पाव रोटी कीमतें आसमान छू रही थी।
बेकरी मालिक स्थिति का फायदा उठाते हुए जमाखोरी में जुटे थे। बेकरी की दुकानों पर घंटों के इंतजार के बाद गुस्साई औरतों की भीड़ ने दुकानों पर धावा बोल दिया। दूसरी तरफ सम्राट ने सेना को पेरिस में प्रवेश करने का आदेश दे दिया था और क्रुद्ध भीड़ ने 14 जुलाई को बास्तील पर धावा बोलकर उसे नास्ते नाबूद कर दिया था। तो जी हाँ, ये बात किसकी है? तो फ्रांस की क्रांति की बात चल रही है। यानी फ्रांस की क्रांति की बात करें तो सबसे पहला चीज क्या? तो जी हाँ, 14 जुलाई। कब दोस्तों? 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी ईस्वी को फ्रांस की क्रांति की शुरुआत हो गई थी, ठीक ना। जी हाँ दोस्तों, क्या तो बास्तील के पतन के साथ, जी हाँ भाई जी, बास्टील याद रखना है, बास्टील के पतन के साथ यहाँ पे क्रांति की शुरुआत हुई थी। इसमें शासक कौन था? तो जी हाँ, इसमें फ्रांस का शासक पूछा जाए कि फ्रांस का शासक कौन था, तो जी हाँ दोस्तों याद रखना, फ्रांस का शासक कौन? तो लुई सोलहवां था, याद रखना है। यानी लुई सोलहवां के समय में फ्रांस की क्रांति हुई थी, याद रखना है। तो यहां से पूछे तो क्या उत्तर करें दोस्तों बताइए? तो जी हाँ, बिल्कुल सही है दोस्तों, आंसर करते चलना मेरे भाई। अगर यहां से पूछेगा तो बिल्कुल आपका आंसर बनना चाहिए, बिल्कुल बनना चाहिए, ठीक ना। चलिए तो आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आगे बढ़ें तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक ना। तो इसका उत्तर क्या करेंगे? तो फ्रांसीसी क्रांति इज द राइट आंसर. कब हुआ था? तो जी हाँ दोस्तों, सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस की क्रांति हुई थी, याद रखना है। यहां से पूछेगा तो बिल्कुल आंसर आएगा, कंफर्म आंसर आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो इसका उत्तर क्या है जी? फ्रांस की क्रांति इज द राइट आंसर. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है यूरोप में द्वितीय विश्व युद्ध, जी हाँ, हिटलर पूछा है कि आक्रमण के साथ शुरू हो गया था, ये ना पूछा है। अगर हिटलर की बात करें, हिटलर के, जी हाँ दोस्तों, हिटलर की बात चल रही है के साथ हिटलर ने ऐसे किस देश पे आक्रमण किया था कि इसके आक्रमण के साथ ही, जी हाँ, द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई थी। विदेश नीति के मोर्चे पर हिटलर को फौरन कामयाबियां मिली थी, ठीक ना, हिटलर को कामयाबी मिली थी। 1933 की बात चल रही है, में उसने लीग ऑफ नेशन से पल्ला झाड़ लिया था। 1936 में राइनलैंड पर दोबारा कब्जा किया था, ठीक ना। एक जन एक साम्राज्य एक नेता के नारे की आड़ में 1938 में ऑस्ट्रिया को जर्मनी में मिला लिया था। ऑस्ट्रिया को जर्मनी में मिला लिया था 1938 में। इसके बाद उसने चेकोस्लोवाकिया, चेकोस्लोवाकिया के कब्जे वाले जर्मन भाषी सुडेटोलैंड प्रांत पर कब्जा कर लिया था और फिर पूरे चेकोस्लोवाकिया को हड़प लिया था। इस दौरान उसे इंग्लैंड का इंग्लैंड का भी खामोश समर्थन मिल रहा था, क्योंकि इंग्लैंड की नज़र में वारसाई की संधि के नाम पर, ठीक है ना, जर्मनी के साथ बड़ी नाइंसाफी हुई थी, ऐसा इंग्लैंड का मानना था। घरेलू विदेशी मोर्चे पर जल्दी जल्दी मिली इन कामयाबियों से ऐसा लगा कि देश की निर्यात नियति अब पलटने वाली है। लेकिन हिटलर यही नहीं रुका।
शख्स ने हिटलर को सलाह दी थी कि सेना और हथियारों पर ज़्यादा पैसा ना खर्च किया जाए, क्योंकि सरकारी बजट अभी भी घाटे में चल रहा था, लेकिन नाज़ी जर्मन ने एहतियात पसंद लोगों के लिए कोई जगह नहीं थी, ठीक है ना। साथ साथ में सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में उसने पोलैंड पर आक्रमण कर दिया और आक्रमण करने के साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई थी। यानी कि अगर द्वितीय विश्व युद्ध की बात करें तो द्वितीय विश्व युद्ध ना कह रहा है जी, द्वितीय विश्व युद्ध की बात कर रहा है, तो सेकंड विश्व युद्ध की बात करें। देखिए दोस्तों, पूरा एनसीईआरटी का कटिंग है, एनसीईआरटी का मैं कटिंग लेके चल रहा हूं, ठीक है ना। यानी अगर यहाँ पे सेकंड वर्ल्ड वॉर द्वितीय विश्व युद्ध की बात करें, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है कि द्वितीय विश्व युद्ध की बात चल रही है, विश्व युद्ध की बात चल रही है, तो इसकी शुरुआत कब? तो जी हाँ दोस्तों, एक सितंबर, एक सितंबर 1939 को किसने? तो जर्मनी ने जब पोलैंड पे हमला किया था, पोलैंड पर, तो पोलैंड पर आक्रमण के साथ, जी हाँ मेरे भाई जी, पोलैंड पे आक्रमण के साथ क्या, तो सेकंड वर्ल्ड वॉर की शुरुआत हो गया था। तो इसका आंसर क्या, तो D is the right answer देखना। जी हाँ दोस्तों, तीसरा है, ये चौथा है, तो डी इज राइट आंसर. जब पोलैंड पे आक्रमण किया एक सितंबर 1939 को किसने? हिटलर ने। तो इसी हिटलर के आक्रमण के साथ ही जी हाँ द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो गया था, याद रखना है। मजा आ रहा पढ़ने में, पूरा एनसीईआरटी के कटिंग के साथ आज मैं आपका स्वागत कर रहा हूं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जी हाँ, अगला कह रहा है नेपोलियन किस युद्ध में पराजित हुआ था, ये ना पूछा है, यानी लिगरी में, जेना में, वाटरलू में, आर्कोला में, ये ना पूछा है जी। चले, 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट ने खुद को फ्रांस का सम्राट घोषित किया था, पूरा क्लियर है। यानी जो नेपोलियन जो था, नेपोलियन की बात करें तो मेरे भाई नेपोलियन कब, तो जी हाँ दोस्तों 1804 ईस्वी में क्या, तो जी हाँ फ्रांस का शासक बना था। फ्रांस का क्या बना था, तो शासक बना था, शासक बना, ये अपने आप में सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। साथ साथ में जी हाँ दोस्तों आ, उसने पड़ोस के यूरोपीय देशों की विजय यात्रा शुरू की। पुराने राजवंशों को हटाकर उसने नए साम्राज्य बनाए। उसकी बागडोर अपने खानदान के लोगों के हाथ में दे दी। नेपोलियन खुद को यूरोप के आधुनिकीकरण का अग्रदूत मानता था। उसने निजी संपत्ति सुरक्षा के कानून बनाए और दशमलव पद्धति पर आधारित नापतौल की समान प्रणाली चलाई थी। शुरू शुरू में बहुत सारे लोगों को नेपोलियन मुक्तिदाता लगता था और उसे जनता को स्वतंत्रता दिलाने की उम्मीद थी, पर जल्दी उसकी सेनाओं को लोग हमलावर मानने लगे। आखिरकार 1815 वाटरलू में उसकी हार हुई थी। तो जी हाँ दोस्तों, अगर देखा जाए तो शासक बना कब, तो 1804 में। नेपोलियन 1804 में फ्रांस का शासक बना था, ये तो कंफर्म है। साथ साथ में यदि देखा जाए, जी हाँ दोस्तों, आगे चलकर 1815 ईस्वी में, जी हाँ, नेपोलियन कौन सा, तो वाटरलू का युद्ध दोस्तों याद रखिएगा, वाटरलू, वाटरलू के युद्ध में, युद्ध में क्या हुआ था, तो नेपोलियन क्या हुआ था, तो पराजित हुआ था। तो दो चीजें आपने सीखा, पहला क्या सीखा, कि 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट, 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ का, तो फ्रांस का शासक बना था। शुरुआती समय में फ्रांस के लोगों को लगा कि नेपोलियन बोनापार्ट हमारा मुक्तिदाता है, हमें मुक्ति दिलाएगा। कौन? नेपोलियन, ठीक ना, ऐसा लगा, ठीक ना, और हमारे विकास के लिए काम करेगा। लेकिन नेपोलियन ने साम्राज्यवादी नीति के अख्तियार किया था और आगे चलकर देखते देखते अपने पड़ोसी राज्यों की सीमाओं पर अपने साम्राज्य का निर्माण किया था। लेकिन आगे चलकर वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन को बुरी हार का सामना करना पड़ा था। यद्यपि नेपोलियन ने अपना अंतिम जीवन जी हाँ सेंट हेलेना द्वीप पर जी हाँ दोस्तों व्यतीत किया था। तो इसका उत्तर क्या करेंगे? तो Waterloo is the right answer. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जी हाँ, प्रथम विश्व युद्ध की बात चले किस महाद्वीप में लड़ा गया था, ये ना पूछा है। तो जी हाँ दोस्तों, first world war was fought in which continent, ये ना कह रहा है। देखिए प्रथम विश्व युद्ध की बात करें, यहाँ पे दोस्तों कह रहा है ना प्रथम विश्व युद्ध ना कह रहा मेरे भाई, समझने वाली बात है, ध्यान समझना। जी हाँ दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध क्या, तो 1914 से लेकर दोस्तों कब तक, तो जी हाँ 1918 ईस्वी तक प्रथम विश्व युद्ध चला था। पहला चीज क्लियर है। जी हाँ दोस्तों, इसकी समाप्ति कौन सी संधि से हुई थी? अगर समाप्ति की बात करें तो जी हाँ वारसाई की संधि दोस्तों याद रखना मेरे भाई, वारसाई की संधि के द्वारा, जी हाँ वारसाई की संधि के द्वारा क्या तो युद्ध समाप्त हुआ था, याद रखना। इस युद्ध में क्या, तो इस युद्ध में, इस युद्ध में जर्मनी की बहुत बुरी हार हुई थी। इस युद्ध में जर्मनी, जी हाँ दोस्तों जर्मनी, जर्मनी और इसके सहयोगी, और इसके सहयोगी क्या, इसके सहयोगी पराजित हुए थे। सहयोगी क्या हुए थे दोस्तों, पराजित हुए थे, ठीक ना। तो यहां से आपसे पूछा जा सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, कहां पे, तो यूरोप में लड़ा गया था, तो बिल्कुल सही जवाब है। यानी प्रथम विश्व युद्ध की बात करें तो प्रथम विश्व युद्ध कब से, तो याद रखिएगा 1914 से लेकर 1918 के बीच में प्रथम विश्व युद्ध लड़ा गया था। इसमें जर्मनी बुरी तरह से पराजित हुआ था और जर्मनी पर वारसाई की संधि थोपी गई थी और इसकी शक्ति को सीमित किया गया था। किसकी शक्ति को, तो जर्मनी की शक्ति को याद रखना है। तो यहां से पूछे तो यहां से आंसर आना चाहिए। मेरे भाई मजा आ रहा है ना, क्या मेरा निर्णय सही है? एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिए, ताकि क्या मेरा निर्णय सही है। जो मैं नौवीं क्लास की एनसीईआरटी जो मैंने पकड़ा है कि हर एक सैटरडे को हम लोग दो घंटे एनसीईआरटी पर टाइम देंगे, तो क्या ये निर्णय बिल्कुल सही है? क्या आप सहमत हैं कि कहीं ना कहीं एग्जामिनर जो है यहाँ पर जो एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछ सकता है तो उस पर बिल्कुल सही रहा ना जी? चलिए क्या बात है, सब कांड कह रहे हैं सर बहुत अच्छा है, सर बहुत अच्छा है, चलिए बहुत अच्छा, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जी हाँ दोस्तों, कह रहा है द्वितीय विश्व युद्ध को समाप्त करने वाली संधि कौन सी थी, यही ना कह रहा है जी। चलिए तो यहां पे समझना होगा, अमेरिका में फंसने से लगातार बच रहा था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में अमेरिका बच रहा था। विश्व युद्ध की वजह से पैदा हुई आर्थिक समस्या को दोबारा नहीं झेलना चाहता था, लेकिन लंबे समय तक युद्ध से दूर भी नहीं रह सकता था। पूरब में जापान की ताकत फैल रही थी, उसने फ्रेंच इंडो चाइना पर कब्जा कर लिया था। प्रशांत महासागर में अमेरिकी नौ ठिकानों पर हमले की पूरी योजना बना ली थी। जब जापान ने हिटलर को समर्थन दिया और पर्ल हार्बर पर अमेरिकी ठिकानों बमबारी का निशाना बनाया तो अमेरिका दूसरे विश्व युद्ध में कूद पड़ा था। इस युद्ध में मई 1945 में हिटलर की पराजय और जापान के हिरोशिमा शहर पर अमेरिकी परमाणु बम गिराने के साथ खत्म हुआ था। तो जी हाँ दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट क्या, अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में कूद पड़ा था और मई 1945 में हिटलर की पराजय हुई थी। मई 1945 में हिटलर बुरी तरह से पराजित हुआ था, किसमें, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, याद रखना है। तो मेरे भाई यहां पे कह रहा है कि किस संधि के द्वारा, तो जी हां पेरिस शांति संधियां इज द राइट आंसर, याद रखना है। जी हां दोस्तों, C is the right answer, याद रखना। अगर यहां से पूछेगा तो बिल्कुल आप लोग कर सकते हैं, ठीक ना। चलिए आगे बढ़े। यानी यदि शुरुआत पूछा जाए कि प्रथम द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुआ था, यदि शुरुआत पूछा जाए शुरुआत कब, तो 1 सितंबर दोस्तों 1939 को, जी हां, पोलैंड पे आक्रमण के साथ, याद रखना मेरे भाई, पोलैंड पर आक्रमण के साथ दोस्तों याद रखना इस युद्ध की शुरुआत हुई थी, याद रखना आक्रमण के साथ शुरुआत हुई थी। और जी हाँ 1945 में ये युद्ध क्या हुआ था, समाप्त हुआ था मेरे दोस्तों, याद रखना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जी, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जी हाँ, प्रथम विश्व युद्ध में कौन यूरोपीय गठबंधन ने मित्र देशों के विरुद्ध लड़ा था। तो चलिए दोस्तों याद रखिएगा। तो जी हाँ दोस्तों, अगर यहाँ पे देखा जाए तो प्रथम विश्व युद्ध कह रहा है, प्रथम विश्व युद्ध ना कह रहा है जी, ध्यान समझने की बात करना। प्रथम विश्व युद्ध की बात करें तो पहला चीज तो आपको क्लियर है कि 1914 से, जी हाँ, 1918 के बीच में ये युद्ध हुआ था। किसके बीच में, तो एक तरफ क्या, तो मित्र राष्ट्र थे, मित्र राष्ट्र थे, और मित्र राष्ट्र की बात करें इसमें कौन कौन था, तो जी हाँ जैसे इंग्लैंड था, इंग्लैंड दोस्तों याद रखना, यानी ब्रिटेन की बात चल रही है, इंग्लैंड था, फ्रांस था, ठीक ना, इंग्लैंड था, फ्रांस था, ठीक ना, साथ साथ में जी हाँ दोस्तों अदर्स राष्ट्र थे, अदर्स राष्ट्र थे। इधर वर्सेस कौन, तो जी हाँ इधर कौन था, तो इधर दोस्तों जर्मनी था, जर्मनी साथ साथ कौन, तो ऑस्ट्रिया था, जर्मनी ऑस्ट्रिया था याद रखना, और साथ साथ में क्या, तो जी हाँ तुर्की था। ये किधर थे, तो जी हाँ ये एक तरफ थे। जी हाँ दोस्तों तीन इज द राइट आंसर देखना, यानी दोस्तों अदर्स में तो रशिया कर सकते हैं, रूस कर सकते हैं, ठीक है ना। यानी प्रथम विश्व युद्ध की बात करें तो प्रथम विश्व युद्ध की बात चल रही है मेरे भाई, तो प्रथम विश्व युद्ध में क्या, तो एक तरफ मित्र राष्ट्र थे, मित्र राष्ट्रों में कौन, तो इंग्लैंड था, फ्रांस था, रूस था एंड अदर्स थे, ठीक है ना। और दूसरी तरफ धुरी राष्ट्र में कौन सा था, तो जी हाँ जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की को शामिल किया गया था, याद रखना है। तो यहां से पूछे तो बिल्कुल आप लोग कर सकते हैं, ठीक है ना। सर आवाज कम आ रही है क्या, आवाज कम आ रही है, आवाज कम है, आवाज बढ़ा दूं क्या, आवाज ज्यादा कम है क्या, आवाज बढ़ा देते हैं अगर ज्यादा कम है तो। क्या आवाज ज्यादा कम है, आवाज ज्यादा कम है, चलो देखो तो अब आवाज ठीक आ रही है, अब देखो तो आवाज ठीक है, एक बार बता दो भाई जी आवाज ठीक है तो। चलिए दोस्तों आवाज ठीक है, अब अब ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ा जाए तो जी हाँ दोस्तों बिल्कुल सही है। चलिए आ, सही है सर, सही सही है सर ना, बढ़ा दीजिए, और नॉर्मल है, ठीक है ना, आवाज़ बहुत कम है, सही है, चलिए सही है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नो सर साउंड ठीक है, ठीक है, ऑल क्लियर है ना जी। चलिए तो आगे बढ़ते दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जी हाँ द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था, ये ना पूछा है, यानी सेकंड वर्ल्ड वॉर की बात चल रही है कि सेकंड वर्ल्ड वॉर कब हुआ था, यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा। चलिए तो जी हाँ दोस्तों, हिटलर यही नहीं रुका, सख्त ने हिटलर को सलाह दी थी कि सेना हथियारों पर ज्यादा पैसा खर्च ना किया जाए क्योंकि सरकारी बजट अभी घाटे में चल रहा था। यहाँ पे पता चल रहा है, यहाँ पे हिटलर ने सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में पोलैंड पे हमला किया कर दिया, इसकी वजह से फ्रांस इंग्लैंड के साथ भी उसका युद्ध शुरू हो गया। सितंबर उन्नीस सौ चालीस में जर्मनी ने इटली और जापान के साथ त्रिपक्षीय समझौता किया था। तो यहाँ पे समझना पड़ेगा, यानी द्वितीय युद्ध की बात करें, द्वितीय विश्व युद्ध की बात चल रही है मेरे भाई, विश्व युद्ध की बात चल रही है, ध्यान समझना पड़ेगा। तो कब, 1 सितंबर दोस्तों 1939 को, जी हाँ युद्ध की शुरुआत हुई थी, ठीक है ना। और दोस्तों पोलैंड पे हमले के साथ शुरुआत हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। और समाप्ति क्या, अगर इस युद्ध की समाप्ति बात करें, समाप्ति बात करें तो जी हाँ कब, 1945 में हुआ था, याद रखना है। 1945 में युद्ध क्या हुआ था, समाप्त हुआ था। तो यहां पे भी आपको ध्यान रखना चाहिए। चलिए आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आगे बढ़ें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है जी, किस अंतर्राष्ट्रीय युद्ध के दौरान रूसी क्रांति हुई थी, ये ना पूछा है, किस अंतर्राष्ट्रीय युद्ध के दौरान। भाई जी क्वेश्चन का कह रहा है, देखिए ध्यान से क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे दोस्तों। क्वेश्चन वह कह रहा है कि किस अंतर्राष्ट्रीय युद्ध के दौरान रूसी क्रांति हुई थी। अगर यहां से पूछेगा तो क्या उत्तर कीजिएगा, तो द्वितीय विश्व युद्ध है, ठीक है, रूस जापान युद्ध है, ठीक है, आ नेपोलियन युद्ध है, साथ साथ प्रथम विश्व युद्ध है। चलिए दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध की बात करें तो उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी से कब तक, 1945 ईस्वी तक द्वितीय विश्व युद्ध लड़ा गया था। यहां तक क्लियर है भाई जी, सबको क्लियर है। चलिए यहां तक क्लियर। रूस जापान युद्ध की बात करें तो 1905 ईस्वी में क्या, तो रूस जापान युद्ध हुआ था। नेपोलियन युद्ध की बात करें तो जी हाँ 1815 में दोस्तों क्या, तो वाटरलू के युद्ध में, वाटरलू दोस्तों याद रखना, वाटरलू के युद्ध में क्या हुआ था, तो जी हाँ पराजित हुआ था। कौन, यही नेपोलियन, याद रखना। प्रथम विश्व युद्ध की बात करें तो 1914 से लेकर कब, तो 1918 में हुआ था। जबकि यहाँ पे रूसी क्रांति की बात करें कब, तो जी हाँ दोस्तों 1917 में हुआ था, याद रखना है। यहाँ पे समझने वाली बात है कि यूरोप के सबसे पिछड़े औद्योगिक देशों में रूस में यह समीकरण उलट गया। 1917 की अक्टूबर की क्रांति, ठीक है ना, के जरिए रूस की सत्ता पर समाजवादियों ने कब्जा कर लिया। फरवरी 1917 में राजशाही के पतन और अक्टूबर की घटनाओं को ही अक्टूबर क्रांति कहा जाता है। ऐसा, ऐसा ये ऐसा कैसे हुआ, क्रांति से रूस के सामाजिक राजनीतिक हालात कैसे थे, इन सवालों का जवाब ढूंढने के लिए आई क्रांति से कुछ साल पहले की स्थिति पर नजर रखें, ठीक है ना। तो जी हाँ भाई जी, अगर देखा जाए तो जी हाँ दोस्तों, ये रहा दोस्तों जॉन निकोलसन। जी हाँ दोस्तों, जॉन निकोलसन क्या था, यहाँ का शासक था। देखिए दोस्तों रूस की क्रांति बात करें, रूस की क्रांति ना कह रहा है जी, तो जी हाँ दोस्तों रूस की क्रांति कब, तो 1917 ईस्वी में हुई थी। यहाँ तक पूरा क्लियर है। इसी क्रांति का तो अक्टूबर क्रांति कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसको, अक्टूबर क्रांति भी कहा जाता है, क्रांति कहा जाता है। तो मेरे भाई अगर यहां से पूछा जाए तो दो तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है कि रूस की क्रांति किस वर्ष हुई थी। जल्दी से आंसर करिए दोस्तों। तो जी हाँ भाई जी, रूस की क्रांति कब, तो याद रखना 1917 में। इसी रूस की क्रांति को क्या, तो जी हाँ इसे अक्टूबर की क्रांति भी कहा जाता है, याद रखना है। तो भाई जी तीन चीजें सीखा। जी हाँ दोस्तों, याद रखना मेरे दोस्तों, रूस की क्रांति की बात करें तो याद रखना रूस की क्रांति 1917 में हुई थी, इसे अक्टूबर की क्रांति भी कहा जाता है। अगर कोमल कुमारी कोमल कुमारी यदि आपसे पूछ दे कि रूस की क्रांति को किस नाम से जाना जाता है, तो अक्टूबर की क्रांति कहा जाता है, याद रखना। कब हुआ था, 1917 में, याद रखना, ठीक है ना। चलिए तो आगे बढ़ें, मजा आ रहा पढ़ने में, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर क्या करेंगे, तो जी हाँ भाई जी, इसका उत्तर क्या, तो जी हाँ दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध इज द राइट आंसर, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या विश्व के किस प्रसिद्ध व्यक्ति को फ्यूरर, जी हाँ दोस्तों फ्यूरर के नाम से जाना जाता है, ये ना पूछा है। चलिए अगर यहाँ पे एडोल्फ हिटलर की बात करें, किसकी बात करें, एडोल्फ हिटलर की बात किया जाए, जी हाँ दोस्तों एडोल्फ हिटलर की बात करें तो सबसे पहला चीज, जी हाँ दोस्तों 20 अप्रैल दोस्तों याद रखना, 20 अप्रैल 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी को, अठारह सौ नवासी को इसका जन्म कहां पर, इसका जन्म की बात करें तो ऑस्ट्रिया दोस्तों याद रखना, ऑस्ट्रिया के, ऑस्ट्रिया के वान शहर में, ऑस्ट्रिया के वान शहर में इसका जन्म हुआ था। क्लियर हो गया दोस्तों, क्लियर है। साथ साथ में अगर देखा जाए तो इसी ने क्या, तो नाजी पार्टी का गठन किया था। नाजी पार्टी की बात करें तो नाजी पार्टी की स्थापना किसने, तो इसी दोस्तों याद रखना, इसे किसने किया था, तो हिटलर ने किया था। साथ साथ में इसकी बात करें इसकी मृत्यु कब हुई थी, मृत्यु की बात करें तो 30 अप्रैल दोस्तों याद रखना, 30 अप्रैल, 30 अप्रैल दोस्तों याद रखना 1945 को इसने क्या, तो खुद को, खुद को गोली मार लिया था, खुद को गोली मार लिया था, गोली मारा था, स्वयं को गोली मारा था, ठीक है। साथ साथ में याद रखना, साथ साथ में याद रखना मेरे भाई, इसी हिटलर की बात करें तो जी हाँ साठ लाख, साठ लाख यहूदी की हत्या करी थी इसने, 60 लाख यहूदी, याद रखना मेरे भाई, 60 लाख यहूदी की हत्या किया था किसने, इसी एडोल्फ हिटलर ने। यानी हिटलर ने अपने टाइम पीरियड में 60 लाख यहूदियों की हत्या कर दिया था। यहूदियों को ये अपना दुश्मन समझता था, कौन, ये हिटलर। और नाजिज्म, इसने नस्लवाद को, नस्लवाद को बढ़ावा दिया था किसने, इसी हिटलर ने दोस्तों याद रखना। तो मेरे भाई इसका उत्तर क्या करेंगे, Adolf Hitler is the right answer, याद रखना मेरे दोस्त, याद रखना।
यहां से पूछेगा तो गलती मत करिएगा, गलती मत करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? जी हां, आपसे पूछा लिटिल बॉय क्या है, यही ना पूछा है जी, लिटिल बॉय क्या है। चलिए देखिए ध्यान से, अमेरिका युद्ध में फंसने से लगातार बसता रहा था। अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में लगातार बसता रहा था। दोस्तों याद रखिएगा, यह युद्ध मई 1945 में हिटलर की पराजय, हिटलर की पराजय याद रखना मेरे भाई, किसकी पराजय? हिटलर की पराजय और जापान के हिरोशिमा शहर पर अमेरिकी परमाणु बम गिराने के साथ समाप्त हुआ था। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे याद रखना कितने तारीख को, 6 अगस्त दोस्तों याद रखना, 6 अगस्त को जी हाँ दोस्तों हिरोशिमा, हिरोशिमा, हिरोशिमा पर, हिरोशिमा पर क्या तो बम गिराया गया था, क्या परमाणु बम। आगे देखिए 9 अगस्त 1945 को फिर से बम गिरा था, कहां पे? नागासाकी, नागासाकी दोस्तों याद रखना, नागासाकी पे क्या तो बम गिरा था किसने? तो जी हाँ दोस्तों परमाणु बम गिराया था, यूएसए ने गिराया था, याद रखना। इसी को क्या तो जी हाँ दोस्तों इसे क्या बोलते हैं? तो इसे दोस्तों बोलते हैं लिटिल बॉय। जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा, तो इसका उत्तर करिए तो जी हाँ हिरोशिमा पर गिरा विखंडन बम था दोस्तों याद रखना, द फिजन दोस्तों याद रखना, बॉम्ब ड्रॉप्ड एट हिरोशिमा याद रखना है। यानी हिरोशिमा पर जो बम गिराया गया था उसी को लिटिल बॉय के नाम से जाना जाता है, याद रखना है। अगर यहां से पूछेगा तो बिल्कुल आंसर आना चाहिए भाई जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जार के पतन को के रूप में भी जाना जाता है। तो जी हाँ, कह रहा खूनी रविवार है, फरवरी क्रांति है। जी हाँ दोस्तों, कह रहा कॉमेंट कॉमेंटन क्रांति है या अक्टूबर क्रांति है, ध्यान समझिएगा। जी हाँ दोस्तों, यानी जार के शासन की बात करें, जार के जार निकोलसन, किसका दोस्तों? जार निकोलसन की बात चल रही है। तो जार निकोलसन क्या थे? तो जी हाँ भाई जी याद रखना, जार निकोलसन क्या थे? तो रूस के शासक थे। कौन थे? तो रूस के शासक थे दोस्तों याद रखना, रूस के क्या थे? शासक थे, याद रखना मेरे भाई। यहाँ पे देखा जाए तो फरवरी में क्रांति हुई थी। जी हाँ दोस्तों, फरवरी में क्या हो गई थी? तो क्रांति हुई थी। और जब फरवरी में क्रांति हुई थी तो इसके परिणाम स्वरूप इन्हें राजतंत्र छोड़ना पड़ा था। राजतंत्र क्या करना पड़ा था? छोड़ना पड़ा था मेरे भाई, क्या पड़ना था? छोड़ना पड़ा था। इसी को फरवरी क्रांति कहते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जॉन निकोलसन की बात करें तो जॉन निकोलसन ने रशिया में दोस्तों याद रखना, रशिया में यानी रूस में जो राजतंत्र की कमान सौंपी हुई थी, इन्हीं के खिलाफ जो मजदूरों के द्वारा, मजदूरों के द्वारा, किसानों के द्वारा जो क्रांति की मसाल उठाई थी फरवरी में, जिसके कारण से इन्हें राजतंत्र छोड़ना पड़ा था और इसी को फरवरी क्रांति के नाम से जाना जाता है, याद रखना। अगर अक्टूबर क्रांति पूछे तो इसे रूस की क्रांति कहा जाता है, याद रखना, इसे रूस की क्रांति कहते हैं। किसको? तो अक्टूबर की क्रांति को याद रखना। यानी अक्टूबर की क्रांति को रूस की क्रांति कहते हैं और जार के शासन को हटाने को दोस्तों क्या, तो जी हाँ भाई जी क्या कहते हैं? फरवरी क्रांति के नाम से जाना जाता है, याद रखना मेरे भाई, याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जी?
तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं 1917 में सर्दियों में राजधानी पेत्रोग्राद की हालत बहुत खराब थी। ऐसा लगता है कि मौजूद विभिन्नताओं को ध्यान में रखकर इस शहर की बनावट तय की गई थी। मजदूरों के क्वार्टर कारखाने नेवा नदी के दाएं तट पर थे, बाएं किनारे पर फैशनेबल इलाके विंटर पैलेस सरकारी इमारतें थीं। जिस महल में ड्यूमा की बैठक होती थी वह भी इस तरफ। फरवरी में फरवरी में मजदूरों के इलाके में खाद्य पदार्थों की भारी कमी थी। उस साल ठंड भी कुछ ज्यादा पड़ी थी, भीषण कोहरा बर्फबारी हुई थी। संसदीय प्रतिनिधि चाहते थे कि निर्वाचित सरकार बची रहे, इसलिए वह जार द्वारा जार ड्यूमा को भंग करने के लिए की जा रही कोशिशों का विरोध कर रहे थे, है ना। इसी को फरवरी क्रांति कहते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, B is the right answer, याद रखना। चलिए इसी को क्या, पेत्रोग्राद में फरवरी क्रांति हुई थी किसके अगेंस्ट, तो जार के अगेंस्ट, याद रखना है। अगला कह रहा है रूसी क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है, ये ना पूछा है जी। चलिए अब यहाँ पे रूस की क्रांति की बात करें, रूस की क्रांति कह रहा है तो मेरे भाई रूस की क्रांति की बात करें तो जी हाँ दोस्तों, कब, तो 1917 ईस्वी में रूस की क्रांति हुई थी। जी हाँ दोस्तों, इसी को अक्टूबर क्रांति कहा जाता है। क्या बोलते हैं, अक्टूबर क्रांति कहते हैं। इसी को दोस्तों क्या तो बोल्शेविक क्रांति भी कहते हैं, बोल्शेविक, जी हाँ बोल्शेविक क्रांति कहते हैं, याद रखना है। क्या बोल दोस्तों, बोल्शेविक क्रांति कहते हैं। जी हाँ भाई जी। और इस क्रांति का जनक कौन था, जनक पूछा जाए तो जनक कौन थे, तो जी हाँ लेनिन थे, याद रखना है। कौन थे मेरे भाई, लेनिन को इस क्रांति का जनक माना जाता है, याद रखना है। तो यहां से पूछे तो क्या आंसर तो रेखा सिंह, रिंकू मंडल जी, विवेक सिंह जी, आ, सुहासिनी जी, आंसर करके बताएं। तो जी हाँ दोस्तों, Lenin is the right answer, याद रखना। क्या होगा दोस्तों, Lenin is the right answer, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है ना। अगला क्या कह रहा है, जी हाँ, प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत किस एकल घटना से हुई थी, ये ना पूछा है। जी हाँ दोस्तों, यदि प्रथम विश्व युद्ध की बात करें, ध्यान समझना मेरी बात को, प्रथम विश्व युद्ध की बात चल रही है तो जी हाँ मेरे भाई, प्रथम विश्व युद्ध ना कह रहा है तो जी हाँ दोस्तों, कब, तो 1914 से लेकर दोस्तों कब तक, 1918 तक हुआ था। इस युद्ध की शुरुआत दोस्तों पीछे कारण क्या, तो जी हाँ दोस्तों याद रखना यहाँ पे क्या, तो फर्डिनेंड की हत्या दोस्तों याद रखना, सर्बिया के राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या कर दी गई थी। जी हाँ दोस्तों, फर्डिनेंड की हत्या की गई थी, याद रखिएगा, फर्डिनेंड की हत्या की गई थी। और इसी हत्या के साथ क्या, तो जी हाँ इस युद्ध की शुरुआत हुआ था। तो ड्यूक फर्डिनेंड की हत्या याद रखिएगा। जी हाँ दोस्तों, इसकी जो हत्या की गई थी, इस हत्या ने दोस्तों क्या प्रथम विश्व युद्ध को क्या दिया था, हवा दिया था मेरे दोस्तों, याद रखना। तो A is the right answer, याद रखना मेरे दोस्तों। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आगे क्या कह रहा है जी, अगला क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान समझना। जी हाँ दोस्तों, कह रहा है पहला विश्व युद्ध रूसी साम्राज्य क्या उन्नीस सौ चौदह में दो यूरोपीय गठबंधन के बीच युद्ध छिड़ गया था। एक खेमे में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, तुर्की था और दूसरे खेमे में फ्रांस, ब्रिटेन और रूस था। बाद में इटली और रोमानिया भी इस खेमे में शामिल थे। इन सभी देशों के पास विशाल वैश्विक साम्राज्य थे, इसलिए यूरोप के साथ साथ इस यूरोप के बाहर भी फैला था। इसी युद्ध को पहला विश्व युद्ध कहा जाता है, पहला विश्व युद्ध कहा जाता है। तो जी हाँ दोस्तों, किसके बीच में हुआ था, तो एक तरफ कौन था, जर्मनी था, एक तरफ क्या, तो जर्मनी था, दूसरी तरफ जर्मनी तुर्की था, और साथ साथ में क्या, तो जी हाँ ऑस्ट्रिया था। तो एक तरफ तो दोस्तों ये थे, ये ऑस्ट्रिया था, दूसरी तरफ कौन, तो जी हाँ कौन कौन था, तो यूके था, यूके के साथ साथ क्या, तो जी हाँ फ्रांस था, फ्रांस के साथ साथ क्या, तो जी हाँ कौन था, रूस था दोस्तों, याद रखना, ठीक है ना। चलिए तो इसका आंसर क्या, तो A is the right answer, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी में गणतंत्र की स्थापना कहाँ हुई थी? तो म्यूनिख में, बर्लिन में, वाइमर में, साथ साथ में क्या इनमें से कोई नहीं, यही ना पूछा है। प्रथम विश्व युद्ध के बाद पूछा है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जी हाँ गणतंत्र की स्थापना कब हुई थी, यही ना कह रहा है। तो धनेश कुमार ठाकुर जी, नीलम कुमारी जी, खुशी कुमारी जी, अनामिका जी, पवन चौधरी जी, रिजवान बेगम जी, प्रीति कुमारी जी, अरविंद जी, आंसर करके बताएं। अगर यहां से पूछेगा तो क्या उत्तर करेंगे। और जिन सज्जन ने अब तक लाइक नहीं किया गया, सबसे पहले ईमानदारी से लाइक करो। पहले मैं देखना चाहता हूं कि किन सज्जन ने लाइक नहीं किया है। जिन सज्जन ने अब तक लाइक नहीं किया है, पहले उन सज्जन से रिक्वेस्ट है कि लाइक करें, लाइक करें ताकि संख्या बढ़ाई जा सके। मेरे भाई 213 लाइक है, 300 प्लस मुझे लाइक चाहिए, 300 प्लस लाइक चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। मैं दिन रात मर करके आप लोगों के लिए दिन रात अपनी आंखें फोड़ फोड़ करके क्वेश्चंस बना रहा हूं। समझ में आ रहा है? इतना आसान नहीं है मेरे लिए, मेरे लिए इतना आसान नहीं है मेरे भाई, जितना आप लोग सोचते हो ना, इतना आसान नहीं है मेरे लिए। पूरी रात जग जग करके पूरी आप लोगों के लिए मेहनत करना, रात के एक एक दो दो बज जाते हैं, तो इतना तो हमारा हक बनता है कि लाइक की संख्या 300 प्लस कर दीजिए तेजी से, तेजी से दोस्तों। चलिए तो इसका आंसर क्या करेंगे दोस्तों, तो जी हाँ Weimar is the right answer रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा देश 1915 में ब्रिटेन के खिलाफ धुरी बलों में शामिल हुआ था, यही ना पूछा है जी। चलिए तो जी हाँ दोस्तों, फ्रांस था, बुल्गारिया था, अमेरिका था, जर्मनी था, ये ना पूछा है। चलिए दोस्तों ध्यान समझिएगा। अब चूंकि प्रथम विश्व युद्ध की बात चल रही है तो प्रथम विश्व युद्ध ना कह रहा है जी, तो जी हाँ दोस्तों याद रखना, प्रथम विश्व युद्ध की बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या, तो जी हाँ दोस्तों एक तरफ क्या था, तो एक तरफ था दोस्तों ब्रिटेन था, कौन था, ब्रिटेन था। दूसरी तरफ क्या, तो रूस था, रूस के साथ साथ क्या, तो जी हाँ फ्रांस था, फ्रांस के साथ साथ क्या, तो जी हाँ इटली था, इटली भी था दोस्तों याद रखना। लेकिन बाद में, बाद में दोस्तों याद रखना बुल्गारिया की बात करें, जो बुल्गारिया पहले प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटेन का पक्षधर था, ये बाद में जाकर क्या, तो जी हाँ धुरी राष्ट्रों में शामिल हुआ था, धुरी राष्ट्रों में क्या तो शामिल हो गया था, धुरी राष्ट्रों में शामिल हुआ था, याद रखना है। तो इसको भी याद रखना मेरे भाई। तो इसका उत्तर क्या, तो जी हाँ B is the right answer याद रखना। यानी बुल्गारिया जो है धुरी बलों में शामिल हो गया था, याद रखना है। तो यहां से पूछे तो बिल्कुल कर सकते हैं भाई। अभी 288 लाइक हुआ है, संख्या 332 चल रही है, क्या अभी भी 300 लाइक नहीं हुए हैं? ऐसा कौन सज्जन है जिसने अंगूठा नहीं टेका है? अंगूठवा टेक दी लोग नहीं, अंगूठवा टेक दी लोग नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जी हाँ, कहते लोगों और उनके प्रतिनिधियों के बीच सामाजिक अनुबंध पर आधारित सरकार के रूप के प्रस्ताव को किसने दिया था? तो जी हाँ, जीन जैक्स रूसो ने, डेविड ह्यूम ने, मॉन्टेस्क्यू ने, साथ साथ में क्या तो जॉन लॉक ने। यही ना पूछा है जी, लोगों और उनके प्रतिनिधियों के बीच सामाजिक अनुबंध पर आधारित सरकार का प्रस्ताव किसने दिया था? आंसर कीजिएगा। तो जी हाँ दोस्तों, जीन जैक्स रूसो दोस्तों याद रखना, रूसो ने दिया था। रूसो ने दोस्तों याद रखिएगा सामाजिक अनुबंध पर आधारित सरकार के रूप का प्रतिरूप दिया था। किसने? इसी रूसो ने दोस्तों याद रखना, यहां से पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जी, रूसी क्रांति को किस अन्य क्रांति के नाम से जाना जाता है? जैसे ही बताया था कि रूसी क्रांति को किस अन्य क्रांति के नाम से जानते हैं, तो यही ना कह रहा है जी। तो जी हाँ दोस्तों, याद रखना मेरे भाई, जी हाँ दोस्तों, अगर देखा जाए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या, 1917 की अक्टूबर क्रांति के जरिए जी हाँ रूस की सत्ता पर समाजवादियों ने कब्जा कर लिया था और इसी को क्या तो रूस की क्रांति कहते हैं। याद रखिएगा, इसी को क्या तो रूस की क्रांति कहते हैं। इसका जनक कौन था? तो जनक की बात करें तो लेनिन को दोस्तों जनक माना जाता है। याद रखिएगा, किसको? लेनिन को क्या तो जनक मानते हैं। जार निकोलसन की सत्ता को हटा करके, जार निकोलसन की सत्ता को हटा करके 1917 में क्या तो जी हां यहां पर समाजवादियों ने पूरी शासन व्यवस्था स्थापित किया था और इसके जनक कौन थे? तो यही लेनिन थे, जिसे अक्टूबर क्रांति के नाम से जानते हैं। तो याद रखिएगा क्या बोलते हैं, अक्टूबर क्रांति कहा जाता है, याद रखना है मेरे भाई, ठीक है ना। चलिए तो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जी, कह रहा है किसने तर्क दिया था कि औद्योगिक समाज, औद्योगिक समाज पूंजीवादी था? ये ना पूछा है जी, औद्योगिक समाज पूंजीवादी था। कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगल्स ने इस दिशा में कई नए तर्क पेश किए। मार्क्स का विचार था कि, कि औद्योगिक, औद्योगिक समाज पूंजीवादी समाज है, औद्योगिक समाज जो है पूंजीवादी समाज है। ये स्टेटमेंट किसने दिया था? सीधे सीधे देखिए यहां पर लिखा हुआ है मेरे भाई, सीधे सीधे मैंने आपसे कहा कि औद्योगिक समाज पूंजीवादी समाज है, ये स्टेटमेंट किसने दिया था? तो जी हां, कार्ल मार्क्स ने दिया था। याद रखना मेरे भाई, देख रहे हो कितना मेहनत कर किया हूं, देख रहे हो ना मेहनत, देख रहे हो ना मेरी, पूरा कटिंग कर करके यहां पे एक एक चीज लेकर आया हूं। कटिंग को कर करके पूरा डायमेंशन को देख देख करके पूरा क्वेश्चंस क्या किया है, सेट किया है दोस्तों, आप लोगों के लिए दोस्तों, आप लोगों के लिए, समझ में आ रहा है ना। चलिए तो इसका आंसर क्या करेंगे? तो जी हां दोस्तों, याद रखिए क्या आंसर करेंगे, तो Karl Marx is the right answer, याद रखिएगा। यहां से पूछे तो बिल्कुल आंसर आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जी हां मेरे भाई, क्वेश्चन कह रहा है 20 जून सत्रह सौ नवासी को वार्साई में, ठीक है, तीसरे सदन के प्रतिनिधियों ने का नेतृत्व किसने किया था? ये ना पूछा है। मिराबो लुइस और साथ साथ में क्या जी हाँ दोस्तों, लुइस किसने, फोर्टीन ने, ये ना पूछा है। अब्बे सीएस और मिराबियो ने। लुइस कह रहा है दोस्तों याद रखिए फोर्टीन, लुइस फोर्टीन और रूसो ने, साथ साथ में क्या रूसो और मॉन्टेस्क्यू ने, यही ना पूछा जा रहा है जी। जी हाँ, सत्रह सौ नवासी को वार्साय में तीसरे सदन के, जी हाँ दोस्तों, यानी रूस का समाज की बात करें, हाँ माफ कीजिएगा, फ्रांस के समाज की बात चल रही है। फ्रांस का समाज, जी हाँ दोस्तों, यदि हम फ्रांस के समाज की बात करें, इसे तीन पार्ट में पढ़ा हुआ था। प्रथम स्टेट, जी हाँ दोस्तों, प्रथम स्टेट की बात चल रही है, प्रथम स्टेट था, शासन क्या तो द्वितीय स्टेट था, जी हाँ दोस्तों क्या तो द्वितीय स्टेट था, साथ साथ में क्या तो जी हाँ दोस्तों तृतीय स्टेट था, यानी कि दोस्तों देखा जाए तृतीय स्टेट था। तो यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा, यानी फ्रांस का समाज की बात चल रही है तो फ्रांस का समाज कितने पार्ट में बटा था, प्रथम स्टेट, द्वितीय स्टेट और तृतीय स्टेट में बटा था, याद रखना है। अब पूछा है कि वारसाई में तीसरे सदन का, तीसरे सदन का नेतृत्व किसने किया था, यही ना पूछा है जी। तो जी हाँ, जी हाँ दोस्तों, अबेसीएस और Mirabeau is the right answer, याद रखना। इसी ने दोस्तों क्या तो तीसरे सदन का, जी हाँ दोस्तों, जो तीसरा स्टेट था, तीसरा स्टेट क्या था तो श्रमिक थे, मजदूर थे, किसान थे, व्यापारी थे, वो किसमें थे तो तीसरे स्टेट में आते थे। जी हाँ दोस्तों, प्रथम स्टेट और द्वितीय स्टेट में कौन था तो कुलीन वर्ग था और साथ साथ में पादरी वर्ग था, याद रखना है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जी, कह रहा है दोस्तों लाइसेज फेयर, लाइसेज फेयर का विचार किसके द्वारा दिया गया है, कह रहा है एडम स्मिथ ने, शासन के एडमंड कार्टराइट ने, जेम्स हारग्रीव ने, इनमें से कोई नहीं, ये ना पूछा है। लाइसेज फेयर का विचार किसके द्वारा दिया गया है, यहां से पूछे तो आपका क्या उत्तर होगा दोस्तों बताएं। तो जी हां भाई जी, अगर यहां से पूछेगा तो क्या Adam Smith is the right answer देखना। एडम स्मिथ की बात करें तो जी हां, इनकी पुस्तक का नाम क्या था तो जी हां दोस्तों, पुस्तक कौन सी थी तो वेल्थ ऑफ नेशन, याद रखना मेरे भाई, कौन सी पुस्तक थी तो वेल्थ ऑफ नेशन किसने लिखा है तो जी हां दोस्तों, इसी एडम स्मिथ ने लिखा है, याद रखना है। यानी एडम स्मिथ की बात करें तो वेल्थ ऑफ नेशन नामक पुस्तक की रचना किया था, तो यहां से पूछे तो बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, रूस में पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई थी, यही ना पूछा है। चलिए अगर हम यहां से पूछे भारत में दोस्तों, याद देखिएगा भारत में, जी हां, पहली पंचवर्षीय योजना बता दीजिए, पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई थी, पंचवर्षीय, जी हां दोस्तों, पंचवर्षीय योजना शुरू हुई थी। अगर ये पूछा जाए कि आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए तो क्या आंसर कीजिएगा। चलिए तो वर्ष बता दीजिए, किस वर्ष में भारत में किस वर्ष पंचवर्षीय योजना की शुरुआत किया गया था, अगर यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा, यही ना क्वेश्चन वहां कह रहा है जी, आंसर वह कीजिएगा। चलिए तो तेईस आंसर करिए। तो जी हाँ भाई जी, जी हाँ, उन्नीस सौ इक्यावन में क्या तो भारत में पंचवर्षीय योजना की शुरुआत किया गया था, जबकि रूस की बात करें तो जी हाँ दोस्तों, रूस में कब तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में, जी हाँ दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठाईस में पंचवर्षीय योजना के माध्यम से, जी हाँ पंचवर्षीय योजना के माध्यम से देश के विकास को आगे किया था किसने, रशिया ने, याद रखिएगा। यानी रूस की बात करें तो रूस ने उन्नीस सौ अट्ठाईस में शुरू किया था भारत की बात करें तो भारत ने कब, तो उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू किया था। याद रखना है मेरे दोस्तों, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? जी हाँ, कह रहा है फ्रेंच में सभी लोग बास्तील से नफरत क्यों करते थे? फ्रेंच में सभी लोग बास्तील से नफरत क्यों करते थे? सत्रह सौ चौहत्तर में बुर्बो राजवंश के लुई लुई जी हाँ दोस्तों, लुई सोलह फ्रांस की गद्दी पर बैठा था। लुई सोलहवां, जी हाँ दोस्तों, लुई सोलहवां ना चार पांच, ठीक है, लुई सोलह फ्रांस की गद्दी पर आसीन हुआ था। उस समय उसकी उम्र केवल 20 साल की थी। उसका विवाह ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मैरी एंटोनेट से हुआ था। राजरोहण के समय उसने राजकोष खाली पाया था। लंबे समय तक युद्धों के कारण फ्रांस के वित्तीय संसाधन नष्ट हो चुके थे। वारसाई के विशाल महल और राजदरबार की शान शौकत बनाए रखने की फिजूल खर्ची का बोझ अलग से था। लुई सोलहवें के शासनकाल में फ्रांस ने अमेरिका के तेरह उपनिवेशों को साझा शत्रु ब्रिटेन से आजाद कराने में सहायता दी थी। इस कारण से उसकी आर्थिक स्थिति क्या तो नुकसान हुआ था। तो मेरे भाई आपसे क्वेश्चन क्या कह रहा है, यानी फ्रांस की क्रांति की बात कर रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, फ्रांस की क्रांति ना कह रहा है जी, तो फ्रांस की क्रांति की बात चल रही है मेरे भाई। अगर देखा जाए तो कब, तो सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति हुई थी। जी हाँ दोस्तों, याद देखिएगा, बास्तील का पतन पूछा जाए कि बास्तील का पतन कब हुआ था, तो जी हाँ, बास्तील का पतन की बात करें तो चौदह जुलाई दोस्तों याद रखना, चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को क्या तो बास्तील का पतन हुआ था मेरे भाई, याद रखना। चलो तो इसका आंसर क्या करें, तो जी हाँ, राजा की निरंकुश शक्ति का प्रतीक था बास्तील। दोस्तों देखा जाए तो राजा के निरंकुशता के निरंकुशता का प्रतीक था। और इस समय राजा कौन था, तो राजा की बात करें तो राजा कौन, तो जी हाँ दोस्तों लुई सोलहवां था, याद रखना है। कौन था, लुई सोलहवां था, तो याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, जी हाँ कह रहा है फ्रांसीसी क्रांति शुरुआत से पहले अंतिम पूछा है शासक कौन थे, ये ना पूछा है। जी हाँ दोस्तों, क्रांति की शुरुआत से पहले अंतिम शासक कौन थे, यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा। जी हाँ, यदि आपसे ये भी पूछ सकता है फ्रांस में, जी हाँ दोस्तों, फ्रांस में कौन सा वंश था, ये भी आपसे पूछ सकता है कौन सा वंश था। अगर ये पूछा जाए कौन सा वंश था तो आपको आंसर करना क्या, तो बुर्बो वंश था। कौन सा वंश था, बुर्बो वंश था। कहां पर, तो जी हाँ फ्रांस में, ठीक ना। जिस समय फ्रांस की क्रांति हुई थी तो फ्रांस की क्रांति दोस्तों कहां पे, तो बास्तील के पतन के साथ फ्रांस की क्रांति हुई थी। फ्रांस की क्रांति बास्तील के पतन के साथ शुरुआत हुई थी, याद रखना है। और उस समय फ्रांस में बुर्बो वंश था और बुर्बो वंश के शासक कौन थे, बुर्बो वंश के शासक की बात करें तो लुई सोलहवें थे, याद रखना। तो लुई सोलहवां इज द राइट आंसर, याद रखना। तो जी हाँ भाई जी, क्या आंसर करेंगे, तो लुई सोलहवां इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। तो जी हाँ दोस्तों, सन सत्रह चौहत्तर में बुर्बो राजवंश के लुई सोलहवां फ्रांस की राजगद्दी पे आसीन हुआ था। और इसकी उम्र कितनी थी, तो 20 वर्ष दोस्तों। जी हाँ, जिस समय शासक बना था तो 20 वर्ष उम्र थी किसके, इसी लुई सोलहवें की। तो यहां से भी आ सकता है कि जिस समय फ्रांस का शासक लुई सोलहवां बना था उस समय उसकी उम्र कितनी थी, कितना उम्र थी? तो जी हाँ, उसकी उम्र कितनी थी? तो याद रखना मेरे दोस्तों, कितना उम्र था? तो 20 साल का था। और इसकी शादी किससे हुई थी? तो ऑस्ट्रिया की राजकुमारी, ऑस्ट्रिया राजकुमारी मैरी एंतो एंटोनेट से हुई थी, याद रखना। यानी जो फ्रांस का शासक लुई सोलहवां था, इसकी शादियां केकरा से भर लिखा हो, विवाह केकरा से? तो मैरी एंटोनेट से हुआ था, जो ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी, याद रखना है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला जिसका उत्तर क्या, लुई सोलहवां is the right answer. France की क्रांति के बाद विश्व को प्रदत्त फ्रांसीसी लीगेसी विरासत है। तो जी हाँ, यानी फ्रांस ने, फ्रांस की क्रांति की देन क्या है? तो जी हाँ, गणतंत्र, समाजवाद, लोकतंत्र है, स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व है, लोकतंत्र, संप्रभुता, गणतंत्र है, धर्मनिरपेक्षतावाद, लोकतंत्र और समाजवाद है। तो जी हाँ दोस्तों, फ्रांसीसी क्रांति ने विश्व को क्या दिया है, क्या दिया है मेरे दोस्तों? तो स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व की विचारधारा। स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व की विचारधारा किसने दिया है? तो इसे फ्रांसीसी क्रांति ने दिया है मेरे भाई। किसने दिया है? फ्रांसीसी क्रांति ने, याद रखना। तो जी हाँ दोस्तों, B is the right answer, याद रखना है। उत्तरवा का होता ही, तो जी हाँ, B is the right answer. काहे जी पंकज पटेल डी काहे मार रहे हो? अरे डी काहे दे रहे हैं जी? स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व की विचारधारा किसने दिया था? इसी फ्रांसीसी क्रांति ने दिया था, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जी? अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जी हाँ, कह रहा है द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था, ये ना पूछा है। चलिए, तो 30 अप्रैल कह रहा है 1945 को, 7 मई 1945 को, 9 अगस्त 1945 को, 7 का 14 अगस्त 1945 को, यही ना कह रहा है जी। जी हाँ, द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति पूछा जा रहा है मेरे भाई कि द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था, यही ना क्वेश्चन वहां कह रहा है जी। उत्तरवा कीजिएगा, का उत्तर होता ही हो, क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। और डेली आपको पता ना जी, डेली मॉक का टाइम कितने बजे होता है? डेली मॉक जो है, बहुत सारे स्टूडेंट जो है डेली मॉक में नहीं आ रहे हैं, काहे नहीं आते हैं ये तो पता नहीं, भगवान जाने। 5 पीएम पे डेली मॉक होता है और 10 मिनट शो, जो 10 मिनट शो हो रहा, मजा आ रहा है, 10 मिनट शो में मजा आ रहा है कि नहीं? तो 10 मिनट शो जो होता है कितना 9 पीएम पे होता है, याद रखना 9 पीएम पे होता है, याद रखना। ये कब से? तो जी हाँ, तो सोमवार से, ये सोमवार से दोस्तों याद रखना, ये सोमवार से शुक्रवार तक होता है, शुक्रवार तक होता है। और ये कब तक होता है जी? तो ये दोस्तों होता है सोमवार से, जी हाँ दोस्तों, सोमवार से शनिवार के तक होता है। इसमें एक दिन बढ़ा देता हूं, ठीक है ना। चलिए तो इसका आंसर करिए, तो इसका उत्तर क्या? तो जी हाँ भाई जी, 7 मई 1945 इज द राइट आंसर, रखना। आगे क्या रहा है, राष्ट्र संघ अस्तित्व में आया था, ये ना पूछा है जी। राष्ट्र संघ अस्तित्व में कब आया, यहां से क्वेश्चन मार्क कह रहा है, उत्तरवा कीजिएगा। तो रिजवान बेगम जी उत्तर कर दीजिए, लकी कुमार जी, शिखा जी, साथ साथ में क्या विकास कुमार जी, साथ साथ में अरुण प्रिया जी उत्तर करके बताएं।
यहां से क्वेश्चन में पूछी तक का उत्तर होता ही, बताओ लोग नहीं का उत्तर होता ही हो, क्वेश्चन का कहतटे जवाब दी लोग नहीं। तो 10 मार्च 1919 है, 15 मार्च 1919 है, 10 जनवरी उन्नीस सौ बीस है, 12 जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस है, यही ना कह रहा है जी। चलिए आंसर करिएगा। तो जी हाँ दोस्तों, 10 जनवरी 1920 इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या करें जी, प्रारंभ में प्रथम विश्व युद्ध तक है, जी हाँ दोस्तों सीमित था। प्रारंभ में प्रथम विश्व युद्ध तक सीमित था, यूरोप में, उत्तरी अमेरिका में, अफ्रीका में, एशिया में, यही ना कह रहा है। यानी जो प्रथम विश्व युद्ध था शुरुआत में कहां तक सीमित था, तो जी हां शुरुआती समय में पहले कहां तक, तो यूरोप तक सीमित था, बाद में अमेरिका भी इस युद्ध में शामिल हो गया था, याद रखना है। तो यहां से पूछे बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है, जी हाँ भाई जी, क्या कह, फ्रांसीसी क्रांति जी हाँ शुरू हुई थी, जिसने फ्रांस में दूरगामी सामाजिक राजनीतिक उथल पुथल मचा दिया था। यानी फ्रांसीसी क्रांति कब शुरू हुई थी, सोलह सौ नवासी में, सत्रह सौ नवासी में, अठारह सौ नवासी में, उन्नीस सौ नवासी में। तो ये तो आंसर कर दीजिए। अरे अब तो सिंपल है, फ्रांस की क्रांति पढ़ा चुका हूं ऑलरेडी कि फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ नवासी में लुई सोलहवें के समय में हुई थी। लुई सोलहवें में जी हाँ दोस्तों राजतंत्र को समाप्त करने के लिए की गई क्या क्रांति थी, जिसने स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व की विचारधारा पे फोकस किया था, याद रखना है। तो उत्तर क्या, तो जी हाँ सत्रह सौ नवासी इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। यहां से पूछे तो आंसर आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा, तो जी हाँ जिस वक्त नेशनल असेंबली संविधान का प्रारूप तैयार करने में लगे थे, जी हाँ 14 जुलाई को बास्तिल पर धावा बोलकर नस्ते नाबूद कर दिया गया था। कब, तो सत्रह सौ नवासी को। और इसी दोस्तों क्या, तो फ्रांस की क्रांति की शुरुआत हुआ था, फ्रांस की क्रांति की शुरुआत हुआ था मेरे भाई, याद रखना 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। तो बास्तिल के पतन के साथ, बास्तिल के पतन के साथ जी हाँ फ्रांस की क्रांति की शुरुआत हुई थी मेरे भाई, फ्रांस की क्रांति की शुरुआत हुई थी, याद रखना है। चलिए आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन का कह रहा है, जी हाँ कह रहा है 1945 में एक संबंध सम्मेलन चार दिवसीय क्षेत्रों में, ठीक है, जर्मनी के विभाजन का फैसला किया था, ठीक है। वह सम्मेलन दोस्तों कहां आयोजित किया गया था, यही ना पूछा है जी। चलिए जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा, अगर द्वितीय विश्व युद्ध की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या, द्वितीय विश्व युद्ध की बात चल रही है, द्वितीय विश्व युद्ध ना कह रहा है मेरे भाई, तो जी हाँ दोस्तों सत्रह उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में जी हाँ ये शुरुआत हुई थी क्या, तो द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी, जैसा आपको बताया है। समाप्त कब हुआ था, समाप्त हुआ था 1945 में, याद रखना। और 1945 में क्या, तो पेरिस में दोस्तों याद देखिएगा, पेरिस में दोस्तों क्या, तो जी हाँ संधि हुई थी, याद रखना है मेरे भाई, याद रखना, पेरिस में क्या संधि हुई थी। तो जी हाँ दोस्तों आंसर क्या होगा, तो जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा, तो इसका आंसर क्या, तो Yalta is the right answer, याद रखना है। तो जी हाँ दोस्तों 1945 एक सम्मेलन चार क्षेत्रों में जर्मनी के विभाजन के खिलाफ फैसला किया गया था। वह सम्मेलन कहाँ पे? तो पहले याल्टा में आयोजित किया गया था, याद रखना है। तो पहले कहाँ पे? तो याल्टा में हुआ था, याद रखना मेरे दोस्तों। और संधि कौन सी थी? तो पेरिस की समझौ संधि समझौते थे, जिसमें जी हाँ दोस्तों इस संधि समझौते से युद्ध समाप्त हुआ था, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है सितंबर 1940 में, ठीक है, निम्न में से किन देशों के बीच एक त्रिपक्षीय संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे? 1940 की बात चल रही है। फ्रांस इंग्लैंड यूएसए है, जी हाँ, जर्मनी इटली फ्रांस है, फ्रांस इंग्लैंड रूस है, जर्मनी इटली जापान है, यही ना कह रहा है जी, ध्यान समझिएगा। जी हाँ दोस्तों, त्रिपक्षीय संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा, जवाब दीजिएगा। तो Khushi ji, Adarsh ji, job focus by Arun Singh, बहुत लेट आते हो, लेट आते हो, लेट आते हो, लेट लतीफ मत बनो, ठीक ना। जी हाँ दोस्तों, आंसर करके बताएं। अगर यहां से पूछे तो क्या उत्तर कीजिएगा। चलिए आंसर करिए दोस्तों। तो जी हाँ भाई जी, Germany Italy Japan is the right answer, याद रखना है। जी हाँ, एक सब वन सितंबर दोस्तों देखिए 1939 को, जी हाँ, द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुआ था। द्वितीय द्वितीय क्या तो विश्व युद्ध की शुरुआत हुआ था। तो ये सबको पता है, सबको पता है कि द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुआ था। साथ साथ दोस्तों याद देखिएगा, जी हाँ दोस्तों, सितंबर 1930 में, 1940 माफ कीजिएगा, तो जी हाँ दोस्तों, जर्मनी इटली और जापान में क्या त्रिपक्षीय समझौते हुए थे, याद रखना है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, अमेरिका ने द्वितीय विश्व युद्ध में कब भाग लिया था? यहां से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि अमेरिका ने सेकंड वर्ल्ड वॉर में कब पार्टिसिपेट किया था। अगर यहां से पूछे तो क्या आंसर करेंगे, जवाब दें, आंसर करें, अटेम्प्ट लें, क्या उत्तर को बताएं। तो छोटी जी, कोमल कुमारी जी, पिंकी ठाकुर जी, क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि अमेरिका ने द्वितीय विश्व युद्ध में कब पार्टिसिपेट किया था। यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर बताएं। तो 8 सितंबर 1941 है, 8 अक्टूबर 1941 है, 8 नवंबर 1941 है, 8 दिसंबर 1941 है, ये ना कह रहा है जी। तो जी हाँ दोस्तों, 8 दिसंबर 1941 is the right answer याद रखना। तो जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, इसी अमेरिका की बात करें, अमेरिका दोस्तों क्या, तो 6 अगस्त दोस्तों याद रखना, 6 अगस्त 1945 को, ठीक है, और 9 अगस्त 1945 को याद रखना क्या, तो जी हाँ मेरे भाई, परमाणु बम से अटैक किया था, परमाणु बम से जी हाँ दोस्तों मारा था किस पर, तो जी हाँ दोस्तों जापान पे मारा था मेरे भाई, जापान पे परमाणु बम पे अटैक किया था, जिसने इस युद्ध की रूपरेखा बदल दी थी, याद रखना। तो जी हाँ मेरे भाई, अगर यहां से पूछे तो बिल्कुल सही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी और ऑस्ट्रिया किस देश के विरुद्ध थे? चले, जर्मनी ऑस्ट्रिया किस देश के विरुद्ध थे? ब्रिटेन के, फ्रांस, रूस के, फ्रांस के, उपरोक्त सभी के, यही ना पूछा है। यानी प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी और ऑस्ट्रिया किसके विरुद्ध थे, यही ना कह रहा है जी। तो जी हाँ दोस्तों, किसके विरुद्ध थे? ऑस्ट्रिया और जर्मनी ने किसके विरुद्ध युद्ध किया था? चले तो आंसर करें दोस्तों इसे। तो नेहा जी साथ साथ में निधि जी आंसर करके बताइए। अगर यहां से पूछेगा तो क्या उत्तर करेंगे बताएं। तो जी हाँ भाई जी, इसका उत्तर क्या, उपरोक्त सभी is the right answer. Like की संख्या को 400 पार कर दीजिए जल्दी से दोस्तों, तेजी से 400 पार कर दीजिए, ताकि अंगूठवा टेकल मत भूलिए लोगनी। अंगूठा टेके के बाद सभी लोगन के अंगूठा टेके के बाद और लाइक की संख्या कितना, तो जी हाँ 400 प्लस कर दीजिए, 400 बढ़ा दीजिए, 400 प्लस करते इसे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जी, प्रथम विश्व युद्ध की पूर्व संध्या पर ट्रिपल अलायंस किन देशों का ने बनाया था, ये ना पूछा है। ट्रिपल अलायंस किन देशों में बनाया था, यही ना कह रहा है जी। उत्तर कीजिएगा। क्वेश्चन क्या का ट्रिपल अलायंस का निर्माण किसने किया था, तो जर्मनी, ऑस्ट्रिया, इटली ने, इंग्लैंड, रूस, फ्रांस ने, जर्मनी, इटली, जापान ने, इंग्लैंड, जापान, ऑस्ट्रिया ने, यही ना कह रहा है दोस्तों। प्रथम विश्व युद्ध में कह रहा है, पहली बात है ट्रिपल अलायंस का निर्माण किसने किया था, अलायंस का फॉर्मेशन किसने किया था, ये आपसे पूछा जाए तो जी हां दोस्तों Germany, Austria, Italy is the right answer देखना। जी हां दोस्तों Germany, Austria, Italy is the right answer देखना है। किसने प्रथम विश्व युद्ध की संध्या पर ट्रिपल अलायंस का निर्माण किसने है, तो जर्मनी, ऑस्ट्रिया और जी हां दोस्तों इटली ने ट्रिपल अलायंस का फॉर्मेशन किया था। तो A is the right answer देखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जी हाँ राष्ट्र संघ के वास्तुकार कौन थे, ये ना पूछा। वुड्रो विल्सन थे, रूजवेल्ट थे, लेनिन थे, शासन क्या जवाहरलाल नेहरू थे, ये ना कह रहा है। राष्ट्र संघ के वास्तुकार कौन थे, राष्ट्र संघ किसकी देन है, यही ना क्वेश्चन कह रहा है जी। तो लिटिल किड जी, सीता चौबे जी, आंसर क्या बताएं। 400 अंगूठा अभी भी नहीं दबा है, तीन सौ तिरानवे पे रुका हुआ है। तो जिन सज्जन ने अब तक अंगूठवा नहीं टेके हैं तो अंगूठवा टेक दीजिए, क्योंकि ये मेहनत ही हमारी रंग ला रही है। लगातार आपके लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के शो ऑर्गेनाइज कर रहा हूं मेरे भाई। चलिए तो जितेश जी कहा होता दोस्तों भाई, तो जी हाँ भाई जी बिल्कुल सही है, Woodrow Wilson is the right answer देखना। ये वुड्रो विल्सन कौन थे, तो जी हाँ दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध की बात करें, याद रखना प्रथम विश्व युद्ध में, विश्व युद्ध में जी हाँ भाई जी ये अमेरिका के क्या तो यूएसए के क्या थे, तो जी हाँ ये राष्ट्रपति थे दोस्तों, याद रखना ये राष्ट्रपति थे जिसने क्या तो जी हाँ कंसेप्ट दिया था, क्या तो राष्ट्र संघ का कंसेप्ट दिया था, याद रखना। तो राष्ट्र संघ का कंसेप्ट किसने दिया था, इसी वुड्रो विल्सन ने दिया था जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध में इतना ज्यादा नुकसान हो गया था, जान माल की हानि इतनी ज्यादा हो गई थी, तो इनका मानना था एक ऐसे राष्ट्र संघ की अपेक्षा की थी जो आने वाले समय में ऐसे ही भीषण खतरनाक युद्धों को रोक सके, याद रखना। तो इसी की देन थी किसके, तो वुड्रो विल्सन की, याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। जर्मनी में नाजी तानाशाही की स्थापना किस वर्ष हुई थी, यही ना पूछा है। तो जी हाँ दोस्तों 30 है, 31 है, 32 है, 33 है, यही ना कह रहा है। यही नाजी तानाशाही, जी हाँ दोस्तों नाजी तानाशाही की स्थापना किसने किया था, अगर यहाँ पे देखा जाए तो नाजीवाद की स्थापना, नाजीवाद की स्थापना पूछा जाए तो जी हाँ दोस्तों इसकी स्थापना किसने किया था, तो जी हाँ हिटलर ने किया था, याद रखना मेरे भाई हिटलर ने इसकी स्थापना किया था। इसे हिटलर की बात करें 60 लाख यहूदी की हत्या की थी, 60 लाख यहूदी, याद रखना 60 लाख यहूदी की क्या, तो जी हाँ दोस्तों हत्या कर दिया था। याद रखना मेरे भाई, हत्या कर दिया था। तो यहां से पूछेगा तो बिल्कुल कर सकते हैं। तो जर्मनी में ना नाजी तानाशाही की स्थापना किस वर्ष हुई थी, ये आपको जवाब देना है। का उत्तर कर नहीं हो तो जी हाँ 1933 इज द राइट आंसर रखना। तो नाजीवाद की स्थापना कब, तो 1933 ईस्वी में हिटलर के द्वारा किया गया था, याद रखना है। तो यहां से पूछे तो आंसर आना चाहिए। सीता चौबे उनतीस उन्नीस सौ इकतीस गलत कर दिया, रूबी कुमारी जी आपने गलत कर दिया, 1933 इज द राइट आंसर याद रखिएगा, ठीक है ना। क्या दोस्तों 1933 इज द राइट आंसर. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अमेरिका ने प्रथम विश्व युद्ध में कब भाग लिया था? तो ये तो हो गया 1914 है, 15 है, 16 से प्रथम विश्व युद्ध की बात कर रहा है। जी हाँ दोस्तों बताइए, तो जी हाँ भाई जी 1917 इज द राइट आंसर. अंतिम मुकाम पर ही भाग लेता है, यानी फर्स्ट में पूछा जाए तो फर्स्ट में कब भाग लिया था, तो फर्स्ट में 1917 में पार्टिसिपेट किया था। अगर दूसरा पूछा जाए सेकंड में कब पार्टिसिपेट किया था, तो सेकंड में कब, तो 1941 में पार्टिसिपेट किया था। जी हाँ, यानी प्रथम विश्व युद्ध की बात करें तो प्रथम में 1917 में और द्वितीय में कब, तो 1941 में पार्टिसिपेट किया था। किसने? अमेरिका ने, याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, जी हाँ 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को हुई निम्नलिखित में से किस घटना के कारण फ्रांस ने इस दिन अपना स्वतंत्रता दिवस घोषित किया था, ये ना पूछा है। स्टेट जनरल की सत्र की शुरुआत हुई थी, नेशनल असेंबली की घोषणा हुई थी, बास्तील का पतन हुआ था, मनुष्य नागरिक के अधिकारों की घोषणा हुई थी। बास्तील क्या था? जेल था दोस्तों, याद रखना। बास्तील क्या था? जेल था, याद रखना मेरे भाई। अगर यहां से पूछे तो 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को बास्तील के पतन के साथ क्या, तो फ्रांस की क्रांति हुई थी, जिसमें राजतंत्र को समाप्त करके लोकतंत्र को स्थापित करने का प्रयास किया गया था। जी हां दोस्तों, कब? तो जी हां बास्तील का पतन के साथ, याद रखिएगा। यहां से पूछेगा तो बिल्कुल आंसर आना चाहिए मेरे दोस्तों, आंसर आना चाहिए। चलिए आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन का कह रहा है, क्वेश्चन का कह रहा है जी, क्वेश्चन कह रहा है, याद रखिएगा। जी हाँ, रूस में खूनी रविवार की घटना किस वर्ष हुई थी? जी हाँ, खूनी रविवार की घटना किस वर्ष हुई थी? तो 1903 में, 1905 में, 1917 में, 1927 में, ये ना पूछा है। रूस में खूनी रविवार की घटना किस वर्ष हुई थी? तो प्रिया ठाकुर जी उत्तरवा कीजिएगा, छोटी सिंह साथ साथ में क्या नीलम कुमारी, राहुल कुमार जी आंसर करिए, रिंकी कुमारी जी आंसर करके बताएं। यहां से पूछे कि रूस में खूनी क्रांति की घटना कब हुई थी या खूनी रविवार कब हुआ था? तो जी हाँ 1905 दोस्तों देखिएगा, 1905 में क्या, तो खूनी रविवार की घटना देखी जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा प्रथम विश्व युद्ध में फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व, ठीक है, प्रथम विश्व में फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया था? तो जी हाँ दोस्तों एरिच, जी हाँ दोस्तों लुडेनडॉर्फ ने, जॉर्ज वॉशिंगटन ने, साथ साथ में क्या, तो जी हाँ मार्शल फिलिप पेंटन ने या एडविन एल्डरसन ने, ये ना पूछा है। यानी प्रथम विश्व युद्ध में फ्रांसीसी सेना का नेतृत्वकर्ता कौन था, ये आपसे पूछा जा रहा है। उत्तर कर बताएं। अगर यहां से क्वेश्चन पूछी तो रउआ लोगिन का जवाब दे हम बताएं, का उत्तर तो क्वेश्चन का कहता टे, तो जी हाँ Marshall Phillips Patton is the right answer, याद रखना है। किसने किया था? तो Marshall Philip Patton is the right answer. आगे बढ़ते हैं, कह रहा 1917 की रूसी क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? ये ना पूछा है। रूसी क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? तो रूसी अभियान में जर्मनी की हार हो गई थी। एक जर्मन राजकुमारी क्वाजर निकोलसन दो की शादी हुई थी। सामाजिक कारणों के बीच तेज आर्थिक अंतर का अस्तित्व था। मार्क्स को रूसी कुलीनता की अपील थी, यही ना कह रहा है। 1917 की जो रूसी क्रांति थी, जिसे बोल्शेविक क्रांति या अक्टूबर की क्रांति कहते हैं, तो रूसी क्रांति को अक्टूबर की क्रांति और बोल्शेविक क्रांति कहते हैं। तो ये पूछा जा रहा है कि रूसी क्रांति का एक प्रमुख कारण क्या था, प्रमुख कारण क्या था? तो लकी कुमार जी, कुमार सुजीत जी, सुहासिनी लव, साथ साथ में जितने स्टूडेंट्स हैं आंसर करिए। तो जी हाँ भाई जी, बिल्कुल सामाजिक कारणों के बीच, ठीक है, आर्थिक अंतर का अस्तित्व था, याद रखना। जी हाँ दोस्तों, समाज का जो कुलीन वर्ग था ज्यादा पैसा वाला था, और जो समाज का जो मजदूर वर्ग था, किसान वर्ग था, क्या था, गरीब था। यही जो सामाजिक अंतर था जो आर्थिक रूप से हुआ था, जिसने यहां पर रूस की क्रांति को जन्म दिया था। जॉन निकोलसन की सत्ता को हटाकर यहां पर क्या, जी हाँ दोस्तों, यहां पे राजतंत्र को हटाकर लोकतंत्र की स्थापना का प्रयास था दोस्तों, याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है क्या, जी हाँ, अगस्त डिग्री। जी हाँ दोस्तों, अगस्त डिग्री निम्नलिखित में से किस क्रांति से, किस क्रांति से संबंधित है? चलिए, तो कह रहा है रूस की क्रांति, फ्रांस की क्रांति, अमेरिका क्रांति या चीनी क्रांति, यही ना कह रहा है। अगस्त डिग्री का संबंध किस क्रांति से है, यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा, जवाब दीजिए दोस्तों, बताइए। तो जी हाँ भाई जी, यहां से आपसे पूछा जाए क्या उत्तर बताएं, तो जी हाँ दोस्तों, ये पूछा जाए तो French revolution is the right answer, याद रखना है। अगला कह रहा है खूनी रविवार की घटना के समय रूस में जार कौन था, ये ना पूछा है। अलेक्जेंडर तृतीय थे, निकोलसन द्वितीय थे, नेपोलियन थे, शासन क्या तो लेनिन थे। बताइए, तो लेनिन को रूस की क्रांति का जनक कहा जाता है, रूस की क्रांति का दोस्त याद रखना, क्रांति का जनक कहा जाता है। तो ये आपको याद करके चलना है। नेपोलियन कौन था? ये फ्रांस का शासक था, फ्रांस का शासक था दोस्तों, याद रखना। कौन? तो यही नेपोलियन, याद रखिएगा। तो यहां से आपसे पूछे कर सकते हैं। अब कौन सा जार था? तो जी हाँ, जॉन निकोलसन द्वितीय इज द राइट आंसर. देखिए कौन, तो रूस का क्या था? शासक था, रूस का शासक था मेरे दोस्तों, याद रखना, ठीक है ना। ये फ्रांस रूस खूनी रविवार की घटना कब हुई थी? तो जी हाँ दोस्तों, 1905 में हुई थी, याद रखना है। जिस समय 1905 में रविवार के दिन जो खूनी घटना घटित हुई थी, उस समय फ्रांस का शासक, रूस का शासक कौन? तो जॉन निकोलसन द्वितीय था, याद रखना है। तो यहां से पूछे तो बिल्कुल आपका आंसर आना चाहिए, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़े। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? जी हाँ, किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने महामंदी के बाद, ठीक है, आर्थिक सुधारों के लिए नई डील की घोषणा की थी? चले तो अब्राहम लिंकन है, बेंजामिन फ्रैंकलिन है, रूजवेल्ट है, जेएफ कैनेडी है, ये ना पूछा है। अगर वैश्विक आर्थिक मंदी की बात करें, वैश्विक, जी हाँ दोस्तों, आर्थिक मंदी की बात चल रही है तो मेरे भाई आर्थिक मंदी ना कह रहा है जी, तो किस वर्ष हुआ था? और मंदी की बात करें तो कब हुआ था? तो जी हाँ भाई जी, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में। जी हाँ, यह वैश्विक आर्थिक मंदी देखा गया था। तो जी हाँ दोस्तों, कौन लेकर आया था? Roosevelt is the right answer. रखना कौन थे? तो यूएसए के राष्ट्रपति थे, याद रखिएगा, यूएसए का राष्ट्रपति था। तो यहां से आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? जी हाँ, फ्रांस राष्ट्रीय सभा ने संविधान का प्रारूप कब तैयार पूरा किया था? राष्ट्रीय सभा ने पूछा है। इक्यानवे में, नब्बे में, इक्यासी में, शासन क्या चौदह सौ में, यही ना कह रहा है जी। जी हाँ, फ्रांस में जो राष्ट्रीय सभा का जो निर्माण हुआ था उसने फ्रांसीसियों के लिए क्या, फ्रांसीसी नागरिकों के लिए संविधान का फॉर्मेशन किया था। यहां से क्वेश्चंस की बात कर रहा है। तो जी हाँ, रूपा सिंह, शालिनी जी, सोनू राज जी उत्तर करिए, पुतुल मंडल जी, अर्चना कुमारी जी, यहां से पूछेगा तो क्या उत्तर कीजिएगा? तो जी हाँ दोस्तों, आंसर करिए। तो nineteen seventeen ninety one is the right answer, याद रखिएगा। आगे बढ़े, अगला कह रहा है प्रथम विश्व युद्ध में किस राष्ट्र ने जर्मनी से संधि कर युद्ध से अपने आप को अलग कर लिया था? ये ना पूछा है। यानी दोस्तों ऐसा कौन सा देश था जिसने प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी के साथ समझौता किया और जर्मनी से समझौता करके अपने को प्रथम विश्व से अलग कर लिया था? तो जी हाँ, सर्बिया है, रोमानिया है, इटली है, रशिया है, ये ना पूछा है जी। तो जी हाँ, रूस इज द राइट आंसर देखना। क्या था दोस्तों? रूस इज द राइट आंसर, लेकिन बाद में शामिल हो गया था। 1917 की रूसी क्रांति का नेतृत्व किस दल ने किया था? ये ना पूछा है। तो जी हाँ दोस्तों, रूस की क्रांति का नेतृत्व किस दल ने किया था, यहां से आपसे कह रहा है, उत्तर करके बताएं। अगर यहां से पूछा जाए तो रउआ लोगिन के का उत्तर हुई बताएं। क्वेश्चन का कहता कि जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन कहता कि 1917 की रूस की क्रांति का नेतृत्व किस दल ने किया था, ये ना पूछा है। तो सोशलिस्ट है, शासन क्या तो नॉर्दनिक है, शासन बोल्शेविक है, शासन क्या तो मेंशेविक है, ये ना पूछा है जी। तो जी हाँ, Bolshevik is the right answer देखना। इसी को दोस्तों क्या तो रूस की क्रांति कहते हैं, रूस की क्रांति साथ साथ में क्या तो जी हाँ बोल्शेविक क्रांति कहते हैं। बोल्शेविक आपको बताया था ना जी, बोल्शेविक क्रांति कहते हैं इसी को क्या तो जी हाँ, इसी को अक्टूबर क्रांति कहा जाता है। क्या बोलते हैं? अक्टूबर क्रांति कहा जाता है किसको? तो रशिया क्रांति को याद रखिएगा। तो यहां से पूछे बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नहीं में से किसने रूस में सख्त आपातकालीन उपायों की शुरुआत किया था? सख्त आपातकालीन उपाय की शुरुआत किया था तो लेनिन ने, शासक स्टालिन ने, अलेक्जेंडर केरेन्स्की ने, पेट्रो स्टोलिपिन ने, ये ना पूछा है। क्वेश्चन है क्या, सख्त आपातकालीन की शुरुआत किया था, यहां से क्वेश्चन पूछे तो क्या उत्तर करेंगे बताएं। तो नीलम कुमारी, महात्मा चौरसिया, सिमरन जी, स्वदेशी जी, तनुजा कुमारी जी, रिजवान बेगम जी, सोनाली कुमारी जी, अगर यहां से क्वेश्चन पूछता है तो क्या उत्तर करेंगे बताएं। तो जी हाँ भाई जी, यहां से पूछे तो जी हाँ तो Stalin is the right answer रखना। क्या करें दोस्तों, स्टालिन, ठीक है ना।
फरवरी उन्नीस सौ सत्रह में राजशाही को गिराने वाली फर, फरवरी क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? चलिए तो जी हाँ दोस्तों, कह रहा पेट्रोग्राद ने, कार्ल मार्क्स ने, शासन मार्फा वासिलेवा ने, मैक्स वेबर ने, ये ना पूछा है। जी हाँ दोस्तों, इस समय शासक कौन थे? अगर यहाँ पे शासक की बात करें तो शासक कौन? तो जॉन निकोलसन थे। किसकी सत्ता को? तो जॉन निकोलसन दोस्तों याद रखना, जॉन निकोलसन की सत्ता को हटाने का प्रयास किया गया था, जिसे फरवरी क्रांति कहते हैं। किसके नेतृत्व में? तो जी हाँ दोस्तों, Petrograd is the right answer रखना। इसी नेतृत्व में क्या? तो जी हाँ, फरवरी क्रांति हुई थी जिसमें जॉन निकोलसन के सत्ता को हटाने का प्रयास किया गया था, याद रखना है। तो इसका उत्तर क्या? तो जी हाँ, A is the right answer देखिएगा। देखिए दोस्तों, गलत कोई बात नहीं, आज गलत करेंगे गलत हो जाएगा, एग्जामिनेशन हॉल में गलत नहीं होगा मेरे भाई। अगर यहां से रउआ लोगिन से परीक्षा में क्वेश्चन पूछी तो रउआ लोगिन गलत ना करम, ध्यान रखी लोग नहीं, ध्यान रखम लोगिन, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन का कहता है, क्वेश्चन कहता है का, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन का कहता है हो, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष फ्रांस में, कौन सा वर्ष फ्रांस में आतंक के शासनकाल के रूप में जाना जाता है, ये ना पूछा है। जी हाँ, अट्ठासी से नवासी है, नवासी से नब्बे है, इक्यानवे से बानवे है, तिरानवे से चौरानवे है। तो जी हाँ दोस्तों, आतंक के शासनकाल की बात करें तो रॉब्सपियर के समय को, रॉब्सपियर के टाइम पीरियड को आतंक का समय कहा जाता है। फ्रांस में रॉब्सपियर के समय को जो जैकोबियन क्लब था, जैकोबियन क्लब के टाइम पीरियड को ही एज ए आतंक का समय कहा जाता है। तो कुंदन तिवारी का उत्तर करबा हो? तो जी हाँ, सत्रह सौ तिरानवे से चौरानवे इज द राइट आंसर देखिएगा। तो जी हाँ दोस्तों, फ्रांस के आतंक के शासनकाल के रूप में किसे जाना जाता है? तो जी हाँ दोस्तों, याद देखिएगा तिरानवे से चौरानवे इज द राइट आंसर देखिएगा। यहां से पूछे बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या करा जी, नहीं में से किस अधिनियम ने जर्मनी में तानाशाही की स्थापना किया था? जी हाँ दोस्तों, जर्मनी में तानाशाही की स्थापना किया था तो चार्टर अधिनियम है, रॉलेट एक्ट है, सक्षम अधिनियम है, उपरोक्त में से कोई नहीं है, यही ना पूछा है जी। तो जी हाँ दोस्तों, याद रखिएगा तो सक्षम अधिनियम बिल्कुल सही दोस्तों, याद रखिएगा enabling act is the right answer देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, तानाशाही की स्थापना किसने है? तो एडोल्फ हिटलर दोस्तों, याद रखिएगा, एडोल्फ हिटलर ने क्या, तो जी हाँ, तानाशाही की स्थापना किया था, याद रखना है, ठीक है ना। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसी ने क्या, तो नाजीवाद की स्थापना किया था, नाजीवाद की स्थापना पूछा है किसने, तो इसे हिटलर ने किया था, याद रखना है। तो यहां से पूछे आंसर आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? जी हाँ, कह रहा है नहीं में से कौन फ्रांसीसी क्रांति का नेता, फ्रांसीसी क्रांति का नेता नहीं था, ये ना पूछा है। फ्रांसीसी क्रांति का नेता नहीं था, तो जी हाँ दोस्तों, मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर थे, फ्रेडरिक विलियम चफोर थे, जॉर्ज जॉर्सेस जैक्स डेटन थे, जीन पॉल मारत थे, ये ना पूछा है जी। तो जी हाँ दोस्तों, अगर यहां से पूछा जाए तो Frederick William fourth is the right answer देखिएगा, ठीक ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न में से किसने फ्रांसीसी क्रांति समय विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग का गठन किया था, ये ना पूछा जी। तो जी हाँ दोस्तों, जो विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग था पादरी और किसान थे, किसान और एस्टेट थे, प्रथम और तृतीय संप्रदाय थे, पादरी और कुलीन वर्ग थे, ये ना कह रहा है जी। तो जी हाँ दोस्तों, अगर यहाँ पे देखा जाए तो फ्रांसीसी क्रांति समय जो पादरी वर्ग था और जो कुलीन वर्ग था, यही क्या था, तो जी हाँ दोस्तों विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग था, क्योंकि ये तो टैक्स देता नहीं था। और जो तृतीय स्टेट था जिसमें किसान मजदूर व्यापारी थे, वो लोग क्या थे, डॉक्टर, वो लोग क्या थे, तो जी हाँ टैक्स भरते थे और ये टैक्स फ्री होकर के अपना जीवन जीते थे, क्योंकि ये विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग था। और इसी के पास ही समाज का जमीन, अधिकांश जमीन किसके पास था, इसी पादरी और कुलीन वर्ग के पास था, याद रखना है। तो जी हाँ भाई जी, D is the right answer याद रखिएगा। आगे बढ़ें, अगला कह रहा है किन तीन यूरोपियन देशों ने त्रिपक्षीय समझौता नामक गठबंधन पर हस्ताक्षर किए थे, ये ना पूछा है। किन तीन यूरोपियन देशों ने, तीन यूरोपियन देशों ने क्या किया था, तो जी हाँ मेरे भाई त्रिपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किया था। यहां से पूछे क्या उत्तर करेंगे बताएं। तो जी हाँ, फ्रांस, ब्रिटेन, रूस था, ठीक है, जर्मनी, इटली और रूस था, ठीक है, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, इटली था, ठीक है, फ्रांस, ऑस्ट्रिया, रूस था, यही ना कह रहा है जी। त्रिपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किया था। यहां से क्वेश्चन पूछा जाए तो मेरे भाई आपके अकॉर्डिंग क्या उत्तर होगा दोस्तों बताएं। तो जी हाँ भाई, अगर यहां से पूछा जाए तो बिल्कुल सही, फ्रांस, ब्रिटेन, रूस इज द राइट आंसर देखना, ठीक है ना, क्योंकि ये मित्र राष्ट्र की श्रेणी में थे। क्या थे दोस्तों, ये प्रथम विश्व युद्ध में क्या तो मित्र राष्ट्र के रूप में शामिल थे, याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं। अगला कह रहा है प्रथम विश्व युद्ध किस वर्ष शुरू हुआ था। चलिए तो इसका आंसर करिए, प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था, तो जी हाँ दोस्तों कब, तो 1914 इज द राइट आंसर देखिएगा। और दूसरा विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था, तो उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था, पहले करा चुका हूं। प्रथम विश्व युद्ध दोस्तों कब, तो 1914 में, और दूसरा उन्नीस सौ उनतालीस में शुरू हुआ था, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, जी हाँ फ्रांसीसी क्रांति से संबंध, जी हाँ दोस्तों वर्ष घटना के निम्नलिखित संयोजनों में से कौन सा सही मिलान किया है। चले तो उन्नीस सौ नवासी नेपोलियन कोड आया था, उन्नीस सौ इक्यानवे टेनिस कोड ऑथ आया था, उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था, अठारह फ्रांस का नया संविधान लागू हुआ था, यही ना पूछा है जी। चलिए तो आपसे क्वेश्चन कह रहा है, जी हाँ अब फ्रांसीसी क्रांति संबंधित वर्ष घटना के क्रम में कौन सा सही मिलान है, तो मिलान की बात करें तो सत्रह सौ बानवे ईस्वी में क्या तो राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था, याद रखना है। जो नेशनल कन्वेंशन हुआ था कब, तो जी हाँ दोस्तों सत्रह सौ बानवे में हुआ था, याद रखना है। तो यहां से पूछे बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े।
अगला प्रश्न क्या कह रहा है? जी हाँ कह रहा है निम्न से कौन सा देश 1914 के रूसी, जी हाँ दोस्तों 1914 के रूसी पूछा है, साम्राज्य का हिस्सा नहीं था, ये ना पूछा है। 1914 के रूसी साम्राज्य का हिस्सा नहीं था। फिनलैंड है, लाटविया, यूक्रेन और शासन क्या रोमानिया है। 1914 में रूसी साम्राज्य का हिस्सा नहीं था, याद रखना है। यानी जब प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी तो उस समय रूस के साम्राज्य में कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं था, ये आपसे पूछा है। तो रीना जी, पूजा गुप्ता जी, प्रीति गुप्ता जी, दिनेश कुमार ठाकुर जी उत्तर कर बताएं। अगर यहां से क्वेश्चन पूछे तो जी हाँ Romania is the right answer देखिएगा। रोमानिया दोस्तों रशिया का पार्ट नहीं था, बाकी तीनों तीनों पार्ट क्या, तो जी हाँ ये रूस के पार्ट थे, देखिएगा। कह रहा है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान शक्तियों के समूह को सामूहिक रूप से एक्सिस शक्ति के रूप में जाना जाता है। चलिए एक्सिस शक्ति कौन से थे, यानी एक्सिस पावर ड्यूरिंग पूछा है। चलिए तो जी हाँ फ्रांस, जर्मन, जापान, इटली थे, जापान, जर्मनी, तुर्की थे। जी हाँ दोस्तों कह रहा ऑस्ट्रिया, जर्मनी, इटली थे, या जर्मनी, इटली और जापान थे, यही ना पूछा है। तो जी हाँ दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध के दौरान एक्सिस पावर कौन थे, एक्सिस पावर की बात चल रही है, आंसर करेंगे दोस्तों। तो सुबी मुजफ्फरपुर क्या हालचाल है, चलिए आंसर करिए। समा प्रवीण जी, नेहा खान जी, नीलम कुमारी जी, आभा जी आंसर करिए। अगर यहां से क्वेश्चन पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा। क्वेश्चन वहां का कह रहा है, एक्सिस पावर आपसे पूछ रहा है कि इस समय एक्सिस पावर कौन था, तो यही ना पूछा है जी। चलिए आंसर करिए। तो जी हाँ भाई जी, Germany, Italy, Japan is the right answer देखिएगा। कौन से दोस्तों यही थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है एक राजनीतिक शक्ति के रूप में नाजीवाद में किस देश से संबंधित है, यानी नाजीवाद की बात चल रही है कि नाजीवाद का संबंध किस क्षेत्र से है, ये क्वेश्चन कह रहा है। उत्तरवा कीजिएगा। का उत्तर दोस्तों क्वेश्चन का कह रहा है, तो क्वेश्चन कह रहा है जी हाँ दोस्तों नाजीवाद में से किस देश से संबंधित था, तो जर्मनी है, इटली है, फ्रांस है, ब्रिटेन है, ये ना पूछा है। तो जी हाँ दोस्तों कौन सा दोस्तों बताइए, तो नाजीवाद में किस देश से संबंधित है, तो नाजीवाद पूछा जा रहा है, तो Germany is the right answer देखिएगा। जी हाँ दोस्तों नाजीवाद किस देश संबंधित, जर्मनी से संबंधित याद रखिएगा। और इसकी स्थापना किसने, स्थापना किसने किया था, तो स्थापना की बात करें तो जी हाँ दोस्तों एडोल्फ हिटलर ने किया था। एडोल्फ हिटलर दोस्तों याद रखिएगा किसने किया था, एडोल्फ हिटलर ने किया था, याद रखना है। तो जी हाँ भाई जी A is the right answer याद रखिएगा। यहां से पूछे तो बिल्कुल आप लोग कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जी हाँ लुई सोलवे को अप्रत्यक्ष कैदी के रूप में कहां रखा गया था, ये ना पूछा है। जी हाँ दोस्तों जब फ्रांस की क्रांति हुई थी तो फ्रांस की क्रांति के समय, जी हाँ दोस्तों फ्रांस की क्रांति समय में लुई सोलवे को कैद कर लिया गया था और कैद करके कहां पर रखा गया था ये आपसे पूछा जा रहा है। तो जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा तुइलरीज पैलेस याद रखिएगा, तो कहां पर रखा गया था, तो Tuileries palace is the right answer याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा मध्यकाल में सामंत को उसके लॉर्ड जो जमीन जमीन पूछा है देता था वह कहलाते थे, ये ना पूछा है जी। याद रखिए मेरे दोस्तों मध्यकाल में सामंत को उसका लॉर्ड जो जमीन देता था उसे कहते थे, तो जी हाँ सामंत कहते थे, जागीर कहते थे, रियासत कहते थे, या ए और बी दोनों कहते थे। तो जी हाँ जागीर इज द राइट आंसर याद रखिएगा। क्या बोलते थे? फी, यानी जागीर कहा जाता था, याद रखना है। तो B is the right answer याद रखना है। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है जी? संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा जापान पर, जी हां दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा जापान पर 9 अगस्त 1945 को गिराए गए दूसरे परमाणु बम का उपनाम क्या था, ये ना पूछा जी। पहला तो लिटिल बॉय था, दूसरा कौन सा था? तो फैटमैन था, लिटिल बॉय था, बॉक्स कार था या स्मार्ट लेडी था, ये ना पूछा है। जी हाँ दोस्तों, जब जापान पे, जी हाँ दोस्तों, जापान पे दूसरा परमाणु बम गिराया गया था, तो दूसरा जो परमाणु बम गिराया गया था किस पे? तो 9 अगस्त, जी हाँ दोस्तों, घटना कब की है? तो 9 अगस्त 1945 की है। 9 अगस्त दोस्तों 1945 ईस्वी को क्या, तो जी हाँ भाई जी, कौन सा बम गिराया गया था? तो Fat Man is the right answer देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, लिटिल बॉय को, लिटिल बॉय को कब गिराया गया था? तो लिटिल बॉय को दोस्तों 6 अगस्त याद रखिएगा, 6 अगस्त 1945 को क्या, तो जी हाँ, जी हाँ दोस्तों, 6 अगस्त 1945 को लिटिल बॉय गिराया गया था हिरोशिमा पर, और नागासाकी पे क्या, तो फैटमैन गिराया गया था, याद रखना। ये दोनों बमों को याद कर लीजिएगा, दोनों बमों को याद कर लीजिएगा, ठीक ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? जी हाँ, कह रहा है इटली ने द्वितीय विश्व युद्ध में, ठीक है, प्रवेश किया है, ये ना पूछा है। 10 जून 1940 को, 1 जून 1940 को, 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को, 3 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को, यही ना कह रहा है जी। यानी इटली की बात चल रही है कि द्वितीय विश्व युद्ध में इटली किस वर्ष शामिल हुआ था या किस तारीख को इटली शामिल हुआ था, यहां से क्वेश्चन मार्क कह रहा है। उत्तरवा कीजिएगा, क्या उत्तर होता ही हो, क्या उत्तर कीजिएगा? अगर यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा? तो ऋतिक मंडल जी क्या आंसर करें बताएं? तो जी हाँ मेरे भाई, 10 जून 1940 इज द राइट आंसर याद रखिएगा। 10 जून 1940 को क्या इटली दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल हुआ था, याद रखिएगा। तो यहां से आपसे पूछे बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक ना। चलिए आगे बताएं, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, 1905 की क्रांति को और 1917 की क्रांति के लिए रूप में जाना जाता है। तो जी हाँ दोस्तों बताइए, तो प्रथम प्रोटोटाइप है, सेमीफाइनल है या ड्रेस रिहर्सल है, शासन का उपजाऊ मैदान है, ये ना कह रहा है जी। चलिए आंसर करिए दोस्तों इसे। तो जी हाँ भाई जी, यहाँ से पूछा जाए तो dress dress rehearsal is the right answer देखिए, पूर्वाभ्यास इज द राइट आंसर याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है इटली में फांसीवाद नामक ब्लैक शर्ट आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था, ये ना पूछा है। तो जी हाँ दोस्तों, फांसीवाद की बात करें तो ये जो विचारधारा थी, जी हाँ भाई जी, ये जो विचारधारा थी ये उग्र राष्ट्रवाद पे फोकस थी। किस पे दोस्तों? उग्र राष्ट्रवाद पे फोकस थे। और उग्र राष्ट्रवाद की बात करें तो सब कुछ क्या, तो राष्ट्र है, सब कुछ राष्ट्र है। राष्ट्र के सामने अगर किसी की इच्छाएं तो उसको भी मार डालो, यानी राष्ट्र से बढ़कर कोई चीज नहीं है। यही क्या था, तो फासिज्म था, याद रखिएगा। तो कौन था, तो Mussolini is the right answer, Benito Mussolini is the right answer याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है उदारवादी, कट्टरपंथी और परंपरावादी समूह दुनिया के किस संघर्ष से संबंधित हैं, ये ना पूछा है। उदारवादी, कट्टरपंथी और परंपरावादी समूह दुनिया के किस संघर्ष से जुड़े हुए हैं, यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा। तो मेरे दोस्त अगर यहां से पूछेगा तो रउआ लोग इनके का उत्तर होता है दोस्तों बताइए। तो जी हाँ भाई जी, अगर यहां से पूछी तो का उत्तर हम लोग ने बनाए। क्वेश्चन में का कहतटे, कहतटे उदारवादी कट्टरपंथी, तो जी हाँ रूसी क्रांति इज द राइट आंसर देखिएगा। तो फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। अमेरिकी क्रांति कब, तो सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुई थी। रूसी क्रांति उन्नीस सौ कब, तो सत्रह में हुआ था, याद रखना है। तो ये आपसे पूछा जाए तो बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए करा दोस्तों देखिए, Pearl Harbor Honolulu, Pearl Harbor Honolulu Hawaii के पास अमेरिकी नौसैनिक अड्डा है जो सात दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस को एक विनाशकारी आश्चर्यजनक हमले का दृश्य था। उस देश का नाम बताइए जिसने पर्ल हार्बर पर हमला किया था, ये ना पूछा है। वह कौन सा देश है जिसने पर्ल हार्बर पर हमला कर दिया था, तो आंसर वह कीजिएगा। का उत्तर तो हो क्वेश्चन का कहतटे, कहतटे जी हाँ, पर्ल हार्बर होनोलुलु की बात चल रही है। हवाई के पास एक अमेरिकी नौसैनिक अड्डा है जो सात दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस को एक विनाशकारी आश्चर्यजनक हमले का दृश्य था। उस देश का नाम बताएं जिसने पर्ल हार्बर पे हमला किया था, तो यही ना कह रहा है। तो जी हाँ, Japan is the right answer देखिएगा। और जिस सज्जन लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, लाइक कर दीजिए दोस्तों की संख्या 500 प्लस पार कर जाए। जी हाँ दोस्तों, मैं उस समय से वेट कर रहा हूं कि संख्या 500 क्रॉस कर जाए। किसका, अंगूठवा टेके का, तो अंगूठवा टेक दीजिए ताकि संख्या 500 क्रॉस कर जाए। चले तो Japan is the right answer. आगे बढ़ते हैं। कह रहा जन्म से किन समुद्र सम, सम, संपदाओं का विशेषाधिकार प्राप्त थे, जन्म से किन संपदाओं का विशेषाधिकार प्राप्त थे, तो जी हाँ दोस्तों, जन्म से विशेषाधिकार प्राप्त थे, यही ना क्वेश्चन पूछा है जी। तो क्या होता है दोस्तों, अरविंद आनंद जी, सीमा कुमारी गुप्ता जी, साथ साथ में क्या पी एस सिंह जी, सीता चौबे जी, सीता कश्यप जी, उत्तर बताएं। अगर यहां से क्वेश्चन पूछेगा तो क्या होगा, पादरी है, कुलीन है, तीसरी संपदा है, एक और दो दोनों है, तो जी हाँ भाई जी, एक और दो दोनों इज द राइट आंसर, क्योंकि यही क्या थे, तो विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग थे, याद रखिएगा, विशेषाधिकार याद रखिएगा, विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग थे। तो यहां से आपसे पूछे बिल्कुल आंसर आना चाहिए। चलेगा बताएं अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है। जी हाँ, नहीं बस किसने प्रथम विश्व युद्ध के बाद, ठीक है, कह रहा राष्ट्र संगठित करने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, ये ना पूछा है, यानी प्रथम विश्व युद्ध के बाद राष्ट्र संघ की स्थापना का प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, ये क्वेश्चन में कह रहा है, उत्तर बताएं। तो ऋचा बर्नवाल जी आंसर कर दीजिए। और जी हाँ दोस्तों, डेली जो क्लास होती है, डेली क्लास सबको पता है, डेली क्लास कितने बजे होती है, तो जी हाँ दोस्तों, मॉक यदि आपको डेली मॉक में जुड़ना चाहते हैं तो मॉक की क्लास कितने बजे है, तो शाम पाँच बजे होती है, शाम पाँच बजे, पाँच बजे दोस्तों डेली मॉक होता है। जी हाँ दोस्तों, कब से, तो सोमवार से शुक्र, सोमवार से याद रखना, सोमवार से शनिवार दोस्तों याद रखिएगा, सोमवार से शनिवार होता है। साथ साथ में नाइन पी एम पे क्या, तो जी हाँ नाइन पी एम पर क्या होता है, तो टेन मिनट शो होता है। टेन मिनट में मजा आ रहा है सबको, टेन मिनट शो में।
टेन मिनट शो ठीक है कि नहीं बता दीजिए। नाइन पीएम पे टेन मिनट शो है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे टॉपिक वाइज होता है, यहाँ पे टॉपिक वाइज दोस्तों याद रखिएगा, टॉपिक वाइज कितने ट्वेंटी एमसीक्यू डेली कराता हूँ, डेली कराता हूँ दोस्तों। कब से? तो सोमवार से शुक्रवार होता है। सोमवार से कब होता है? शुक्रवार होता है। जी हाँ मेरे भाई, शुक्रवार होता है, याद रखना। चलिए इसका आंसर करिए। तो जी हाँ दोस्तों, राष्ट्र संगठित करने का प्रस्ताव किया था। तो जी हाँ, अगर यहां से पूछे तो Wilson is the right answer देखिएगा, Woodrow Wilson is the right answer. तो यहां से पूछे तो बिल्कुल आपका कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं मेरे भाई। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? अगला कह रहा है फ्रांसीसी क्रांति दौरान किस घटना ने फ्रांस में राजशाही को समाप्त कर दिया था? फ्रांसीसी क्रांति के दौरान किस घटना ने फ्रांस में राजशाही को समाप्त किया था? तो संपदा जनरल की दीक्षांत समारोह था, टेनिस कोर्ट की शपथ, शासन में बास्तिल का तूफान, शासन क्या तो दस अगस्त सत्रह सौ बानवे का विद्रोह, ये ना कह रहा है। जी हाँ दोस्तों, फ्रांसीसी क्रांति की किस घटना ने, फ्रांसीसी क्रांति किस घटना ने, जी हाँ दोस्तों, राजतंत्र को समाप्त किया था और लुइस सोलहवें की सत्ता को समाप्त कर दिया था, लुइस सोलहवें की सत्ता को समाप्त किया था। ये आपसे क्वेश्चंस कह रहा है, तो क्या उत्तर होता ही हो? तो पूजा गुप्ता, निधि कुमारी, साथ साथ में राहुल कुमार झा, अगर यहां से पूछे तो क्या उत्तर कीजिएगा। चलिए यहां से करिए दोस्तों इसे। तो जी हाँ भाई जी, यहां से पूछे तो दस अगस्त सत्रह सौ बानवे का विद्रोह इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है यंग इटली एक क्रांतिकारी संगठन स्थापना किसने किया था? यंग इटली पूछा है, तो जी हाँ दोस्तों, यंग इटली की बात करें तो जी हाँ भाई जी, इटली का एकीकरण की बात चल रही है, इटली का एकीकरण की बात चल रही है, तो इसमें इटली का एकीकरण में जी हाँ दोस्तों, यंग इटली जो क्रांतिकारी संगठन थी जिसने इटली के एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया था, तो यही आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो सोनाली कुमारी, अमित कुमार जी, उत्तरवा कर दीजिए। का उत्तर होता है पवन चौधरी, क्वेश्चन का कह रहा है? तो जी हाँ दोस्तों, Mazzini is the right answer देखिएगा। जी हाँ, यंग इटली किसकी संस्था थी? तो Mazzini is the right answer याद रखिएगा। तो A is the right answer बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जी? तुक्का मार रहे गैरी बाल्टी, तुक्का मार रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिटलर जर्मनी का चांसलर कब बना था, ये ना पूछा है। हिटलर जो था, जी हाँ दोस्तों, जर्मनी का चांसलर कब बना था, यहां से आपसे पूछे तो क्या आंसर बताएं। तो जी हाँ भाई जी, 30 मार्च 1933 को, 30 जनवरी 1933 को, 30 जनवरी 1930 को, 30 मार्च 1932 को। चलिए तो जी हाँ भाई जी, जर्मनी का चांसलर कब बना था? इस समय जर्मनी के राष्ट्रपति कौन? तो हिंडनबर्ग थे, याद रखिएगा, जिसने उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में हिटलर को क्या तो जर्मनी का चांसलर नियुक्त किया था। तो 30 जनवरी 1933 इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। वर्ष 1933 में जी हाँ, हिटलर क्या तो जर्मनी का चांसलर बना था और बाद में इसी ने जर्मनी के संविधान को पलट दिया था।
और स्वयं हिटलर क्या तो जर्मनी का राष्ट्रपति बन गया था। याद रखना मेरे भाई, बहुत चालाक व्यक्ति था। एक छोटे कद के व्यक्ति ने पूरे वर्ल्ड को हिला दिया, पूरे संसार को हिला दिया, 60 लाख यहूदियों की हत्या करवा दी। ये अपने आप में सबसे महत्वपूर्ण। और 60 लाख यहूदी में 15 लाख क्या यहूदी क्या थे, बच्चे थे मेरे भाई, बच्चों की हत्या करा दी थी। ये इतना कट्टर था, यहूदियों से इसका नफरत इतना ज्यादा था कि इसने पूरे यहां पर 60 लाख यहूदियों को क्या मरवा दिया था। देखिएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्या कह रहा है, अगला कह रहा है फ्रांसीसी क्रांति के दौरान नेपोलियन कब सत्ता पर आया था, ये ना पूछा है। तो जी हाँ, संतानवे में, निन्यानवे में, अठारह सौ में, शासन क्या सत्रह सौ अंठानवे में, यही ना कह रहा है जी। नेपोलियन सत्ता में कब आया, यहां से आपसे क्वेश्चन कह रहा है, उत्तर बताएं। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा। चलिए यहां से करें दोस्तों इसे, तो जी हाँ भाई जी, यहां से पूछा जाए तो सत्रह सौ निन्यानवे इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है और 1933 में हिटलर का दल जब सत्ता में आया तब वह किस नाम से जाना जाता था, यही ना पूछा है। Labour party, Nazi party, Ku Klux Klan और डेमोक्रेटिक पार्टी, यही ना पूछा है। जब 1933 ईस्वी में हिटलर की पार्टी सत्ता में आई तो उस पार्टी का क्या नाम था, याद रखिएगा। और 1933 में हिटलर क्या तो जी हाँ जर्मनी का चांसलर बना था, याद रखना है। तो नीलम कुमारी जी अगर यहां से पूछे तो क्या उत्तर कीजिए मेरे दोस्त बताइए। जी हाँ भाई जी, यहां से क्या आंसर करें बताएं। तो जी हाँ दोस्तों, यहां से पूछा जाए तो Nazism is the right answer, याद रखिएगा। चलिए बढ़े, अगला क्या कह रहा है, आर्थिक महामंदी किस वर्ष प्रारंभ हुई थी, यही ना कह रहा है। आर्थिक महामंदी किस वर्ष प्रारंभ हुई थी, यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा मेरे दोस्त। 11 है, 31 है, 14 है, 29 है, ये ना कह रहा है। वैश्विक आर्थिक महामंदी किस वर्ष घटित हुई थी, प्रथम विश्व युद्ध के बाद उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में वैश्विक आर्थिक महामंदी की घटना देखी गई थी। तो जी हां दोस्तों, उन्नीस सौ उनतीस इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। अगला कह रहा है इतिहासकार द्वारा प्रथम विश्व विश्व युद्ध को क्या नाम दिया गया है, प्रथम विश्व युद्ध को क्या नाम दिया गया है, पहला युद्ध, यूरोपियन युद्ध, महायुद्ध, 7 साल का युद्ध, ये ना पूछा है। जी हाँ भाई जी, इतिहासकारों के द्वारा प्रथम विश्व युद्ध को क्या नाम दिया गया है, तो लाली कुमारी, समा प्रवीण, सीता चौबे, चंदन रज्जाक, अंजुमन आरा, लाली कुमारी, खुशी पांडे, पलक, सोनू राज, प्रतिभा जी, आदि कुमार जी। उत्तरवा कीजिएगा, क्वेश्चन वा का कह रहा है, उत्तर करिए। और 500 लाइक अभी तक नहीं हो पाए, 6 संख्या कम है, तो तेजी से जिन सज्जन ने अब तक लाइक नहीं किया अंगूठा टेक दीजिए, अंगूठा टेक संख्या संख्या 500 पार कर जाए तो the great war is the right answer, महायुद्ध इज द राइट आंसर देखिएगा। यानी इतिहासकारों के द्वारा प्रथम विश्व युद्ध को क्या तो जी हाँ महायुद्ध की संज्ञा दी गई थी, याद रखिएगा। तो यहां से पूछे तो बिल्कुल आपका आंसर आना चाहिए, आंसर आना चाहिए मेरे भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न क्या कह रहा है? जी हाँ, संयुक्त राष्ट्र नाम किसने गढ़ा है? ये ना फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने, ठीक है, विंस्टन चर्चिल ने, ठीक है, ट्रिगलेव ने, ठीक है, चार्ल्स डी गर्ल ने। संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र संघ की बात चल रही है, तो जी हाँ, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना पूछा जाए, स्थापना कब, तो जी हाँ 1945 में क्या, तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो जी हाँ, हेडक्वार्टर दोस्तों न्यूयॉर्क में है, याद रखिएगा। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आंसर करिए। तो जी हाँ भाई जी, आंसर क्या? तो Franklin D Roosevelt is the right answer, याद रखिएगा। कौन थे? तो यूएसए के राष्ट्रपति थे दोस्तों, याद रखिएगा। कौन थे मेरे भाई? यूएसए के राष्ट्रपति थे, याद रखिएगा। यहां से पूछे बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े। अगला प्रश्न क्या कह रहा है जी? अगला कह रहा है नहीं में से किस वर्ष में जर्मन सोवियत गैर आक्रामकता संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे? उनतालीस में, चालीस में, इकतालीस में, बयालीस में। दोस्तों जर्मनी ने सोवियत संघ से समझौता किया था कि ए सोवियत संघ, ए सोवियत संघ, जब मैं ब्रिटेन से युद्ध करूंगा तो या तुम बीच में मत पड़ना, लेकिन अपने डॉक्यूमेंट में लिखा था कि सबको हराने के बाद सोवियत संघ को हराएंगे और जर्मन जनसंख्या का विस्तार सोवियत संघ की तरफ करेंगे, थे ना, क्योंकि अंदर से तो पापी था कौन? हिटलरवा। हिटलरवा पापी था। सोवियत संघ से समझौता किया कि ये सोवियत संघ, जब मैं ब्रिटेन से युद्ध करूंगा तो बीच में मत पड़िए, मत पड़िए बीच में, ठीक मानू, समझौता कर लेता नहीं हम तो तोहरा से। लेकिन अपने डॉक्यूमेंट में लिखा था कि सबको हराने के बाद लास्ट में सोवियत संघ को हराएंगे और जर्मन जनसंख्या का विस्तार कहां पे, तो सोवियत संघ की जमीन पे करेंगे। ये तो बीच में ही जर्मन जनसंघ, जर्मन सेना ने सोवियत संघ पे अटैक कर दिया। तब सोवियत संघ को लगा कि अरे बाप रे बाप, ये तो मुझे भी लपेटना चाहता है, अब मुझे भी लपेटना चाहता है। तब जाके वो ब्रिटेन के फेवर में आ गया और हिटलर समझ चुका था कि सोवियत संघ के फेवर में आने का परिणाम है द्वितीय विश्व युद्ध में करारी हार। तो जी हां दोस्तों, आंसर करिए। तो इसका उत्तर क्या? तो जी हां, 1939 is the right answer, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? यही ना पूछा है। जी हाँ भाई जी, क्वेश्चन का कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध में, जी हाँ दोस्तों, इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा, क्या उत्तर कीजिए मेरे भाई? अगर यहां से पूछा जाए तो जी हां, मुसोलिनी था, चर्चिल था, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट था, जोसेफ स्टालिन था, ये ना पूछा है। तो जी हां भाई, Winston Churchill is the right answer, याद रखिएगा। चलिए, निम्न में से किस दल किस दल में चिन्ह के रूप में स्वास्तिक का प्रयोग किया जाता है? स्वास्तिक का प्रयोग किया जाता है तो मार्क्सवादी दल है, क्रांतिकारी साम्यवादी दल है, नाजी दल है, उपरोक्त में कोई नहीं है। जी हां दोस्तों, किस दल ने अपने झंडे में जी हां स्वास्तिक के चिन्ह का यूज किया था, ये आपसे क्वेश्चन कह रहे हैं। तो डॉली सिंह, सुप्रिया जी आंसर कर दीजिए, यहां से क्वेश्चन पूछेगा तो क्या उत्तर कीजिएगा। चलिए आंसर कर बताइए। तो जी हाँ भाई जी आंसर करिए। और जिन सज्जन ने अब तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इसी टेलीग्राम ग्रुप में क्या तो पीडीएफ यहीं पे मिलता है, यहीं पे पीडीएफ मिलता है मेरे भाई। अगर अब तक ज्वाइन नहीं किए हो तो जाके टेलीग्राम हुआ, जो टेलीग्राम का ग्रुप हुआ है, इस ग्रुप हुआ को ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए इसका आंसर करिए। तो जी हाँ भाई, जिसका उत्तर क्या, तो जी हाँ Nazism is the right answer देखिएगा। नाजी दल ने अपने झंडे में क्या स्वास्तिक के चिन्ह का प्रयोग किया था। फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित ला मार्सिले क्या है, ये ना पूछा है। ला मार्सिले क्या था, तो राष्ट्रीय प्रतीक था, राष्ट्रीय गान था, राजनीतिक दल था, कर था, टैक्स। बताइए तो फ्रांसीसी क्रांति संबंधित ला मार्सिले क्या है, आंसर करिए। तो जी हाँ भाई जी, राष्ट्रीय गान इज द राइट आंसर देखिएगा। क्या तो राष्ट्रीय गान था। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा अपनी युवावस्था में एडोल्फ हिटलर एक बनने की आकांक्षा रखता था, यानी जो एडोल्फ हिटलर था जब वो युवा था तो वो क्या बनना चाहता था, किस पद को सुशोभित करना चाहता था, ये आपसे क्वेश्चन कह रहा है। उत्तर करिएगा। तो वास्तुकार बनना चाहता, चित्रकार, गायक, फुटबॉलर, क्या आंसर करेंगे बताएं। तो जी हाँ दोस्तों, वो क्या चित्रकार बनना चाहता था, पेंटर बनना चाहता था मेरे भाई। और पेंटर बनते बनते क्या तो बंदूक उठा लिया, बंदूक उठा लिया। देखिए हिटलर जो था, जो प्रथम विश्व युद्ध में, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, प्रथम विश्व युद्ध में वारसाई की संधि हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध में वारसाई की संधि हुई थी और वारसाई की जो अपमानजनक संधि जो प्रथम विश्व युद्ध में हुई थी और जर्मनी पर जो रुपये पैसों का जो बोझ लादा गया था, जो उसके सम्मान को छीना गया था प्रथम विश्व युद्ध में, द्वितीय विश्व युद्ध उसी की देन है, क्योंकि जर्मनी के साथ नाइंसाफी हुई थी प्रथम विश्व युद्ध में और इस बात को हिटलर जानता था और इसी का बदला था सेकंड वर्ल्ड वॉर। समझ में आ रहा ना, द्वितीय विश्व युद्ध, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं दोस्तों जर्मनी को प्रथम विश्व युद्ध में अपमानजनक संधि का सामना करना पड़ा था, समझ में आ, वारसा की संधि, और इसी का परिणाम था कि द्वितीय विश्व युद्ध के जो बीज थे, जो सीड्स थे, सीड्स यानी कि देखा जाए उसकी जड़ जो थी कहां पे थी, वारसाई की संधि में निहित थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है द्वितीय विश्व युद्ध की सबसे लंबी लड़ाई कौन सी थी, ये ना पूछा है, सबसे लंबी लड़ाई कौन सी थी, यहां से पूछे तो क्या आंसर बनाएं, तो जी हाँ दोस्तों आंसर करके बनाएं। अगर यहां से पूछा जाए, तनुजा कुमारी सर बिहार स्टेट का क्लास भी चाहिए, क्या बात है तनुजा जी। चलिए आंसर करिए दोस्तों इसे, अगर यहां से पूछा जाए तो क्या उत्तर कीजिएगा। चले तो जी हाँ, मिडवे की लड़ाई है, अटलांटिक लड़ाई है, स्टालिनग्राद की लड़ाई है, जाटलैंड की लड़ाई है, ये ना पूछा जी। तो जी हाँ दोस्तों, अटलांटिक की लड़ाई इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या कह रहा है, कार्ल मार्क्स चाहते थे कि कार्यकर्ताओं को खत्म कर दें। जी हाँ, पूंजीवाद को, निजी संपत्ति को, पूंजीवाद और लाभ का संचयन को, उग्र सरदारवादी को। यानी कार्ल मार्क्स की बात करें तो कार्ल मार्क्स आखिर चाहते क्या थे, क्योंकि कार्ल मार्क्स पूंजीवाद के क्या थे, विरुद्ध थे और ये कहीं ना कहीं मजदूर और किसानों के फेवर में थे। तो आखिर कार्ल मार्क्स की विचारधारा थी क्या, वो चाहते क्या थे, इसको बताइएगा।
बताइएगा दोस्तों, क्या बताइएगा क्या चाहते थे वो? तो जी हाँ भाई जी, पूंजीवाद को समाप्त करना चाहते थे पूरी तरह से, ठीक है ना। चलिए कैपिटलिज्म को पूरी तरह से क्या खत्म करना चाहते थे। नहीं में से कौन सा कारण द्वितीय विश्व के लिए उत्तरदायी है? द्वितीय विश्व के लिए उत्तरदायी तो जी हाँ, आर्थिक मंदी है, राष्ट्रसंघ विफलता है, जर्मनी का सैन्यवाद, हिटलर का उदय या उपरोक्त सभी है, ये ना पूछा जी। तो जी हाँ दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध का कारण की बात करें, सारे कारण उत्तरदायी थे। देखिएगा जर्मनी का सैन्यवाद, क्योंकि अपनी आत्मरक्षा के लिए जर्मनी ने अपने सैन्यीकरण को बढ़ावा दिया था, राष्ट्रसंघ की विफलता हो गई थी, कुछ कर रहा था नहीं, और आर्थिक मंदी ने जी हाँ दोस्तों इकोनॉमी को पूरी तरह तहस नहस किया था। प्रथम विश्व युद्ध किस वर्ष में समाप्त हुआ था? किस वर्ष में समाप्त हुआ बताइए। अगर ये पूछा जाए कि किस वर्ष में प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति हुई थी, यहां से पूछे तो क्या उत्तर कीजिएगा? तो जी हाँ, 45 है, संतावन है, सत्तर से है, 1918 है। तो जी हाँ, 1918 इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्या कह रहा है जी? जी हाँ दोस्तों, नेपोलियन कोड 1904 में लिखित में से कौन सा कोड शामिल था? नागरिक संहिता था, आपराधिक प्रक्रिया संहिता था। जी हाँ, यानी आपसे क्वेश्चन कह रहा है कि नेपोलियन कोड जो 1804 में लाया था, तो नेपोलियन कोड में क्या शामिल था, यही ना पूछा जा रहा है जी। उत्तर कीजिएगा दोस्तों इसे, जैसा के दो तेईस है, तो जी हाँ भाई जी, एक और दो दोनों थे, ठीक है, ना ही एक ना ही दो थे, केवल दो थे, केवल एक है, ये ना पूछा है। चलिए आंसर करिए, तो जी हाँ भाई जी, केवल एक इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। चलिए नागरिक संहिता दोस्तों क्या तो नेपोलियन कोड था, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला कह रहा है सेवरेस की संधि। सेवरेस की संधि दोस्तों याद रखिएगा किन दो महाशक्तियों के बीच हस्ताक्षरित की गई थी, यही ना पूछा है। सेवरेस की संधि पूछा है किन दो देशों के बीच हुई थी? विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध और सोवियत संघ के सहयोगी, विश्व युद्ध और जर्मनी के सहयोगी, विश्व युद्ध के सहयोगी और फ्रांस, या प्रथम विश्व युद्ध और उस्मान साम्राज्य के सहयोगी, ये ना पूछा है जी। जी हाँ दोस्तों, सेवरॉय की संधि पूछा है। जी हाँ दोस्तों, ट्रीटी ऑफ सेवरस पूछा है, वॉज साइंड बिटवीन, यही ना पूछा है। तो जी हाँ दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध और उस्मान साम्राज्य के बीच यानी ओटोमन सहयोगियों के बीच में की गई संधि को सेवरेस की संधि के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। तो यहां से पूछे तो बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट प्रश्न का कह रहा है, जी हाँ भाई जी कह रहा है एक जनता एक राज्य एक नेता की नीति, एक जनता एक राज्य एक नेता की नीति किसने दी थी? तो स्टालिन ने, मुसोलिनी ने, लेनिन ने, हिटलर ने। यही ना पूछा है, एक जनता एक राज्य और एक नेता की नीति को किसने बनाया था, यही ना कह रहा है जी। अगर यहां से पूछेगा तो रउआ लोग इनके का उत्तर होते बताएं। अगर यहां से क्वेश्चन पूछेगा तो क्या उत्तर कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब किए हैं कि नहीं जी? चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं ना सब लोग जी? चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, चैनलवा को सब्सक्राइब करिए, चैनलवा को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए इसका आंसर करिए, तो जी हाँ भाई जी आंसर करिए, तो जी हाँ Hitler is the right answer याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्या कह रहा है, फ्रांसीसी क्रांति की सौवीं वर्षगांठ मनाने के लिए एफिल टावर का निर्माण किस वर्ष किया गया था, ये ना पूछा है। फ्रांसीसी क्रांति की सौवीं वर्षगांठ को मनाने के लिए एफिल टावर का निर्माण कब किया गया था, यहीं से पूछा जा रहा है। तो जितेंद्र कुमार जी, राजन कुमार जी आंसर क्या बनाएं। अगर यहां से पूछे तो क्या आंसर करें, अठारह सौ नवासी है, नब्बे है, छियासी, तेरह है। तो जी हाँ भाई जी पूछा जाए तो अठारह सौ नवासी इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। करा अठारहवीं शताब्दी में किस देश ने जर्मनी पर, ठीक है, शासन किया है, ये ना पूछा है। अठारहवीं शताब्दी में किस देश ने जर्मनी पे शासन किया था, यही ना पूछा है जी। तो जी हाँ, इंग्लैंड है, ऑस्ट्रिया है, फ्रांस है, चीन है, ये ना पूछा है। चलिए आंसर करिए। तो जी हाँ भाई जी, France is the right answer, याद रखिएगा। किसने किया, फ्रांस। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किस गैस का इस्तेमाल किया गया था, किस गैस का इस्तेमाल किया गया था, यानी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में किस गैस का यूज किया गया था, यहां से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो भाई जी आंसर क्या है, तो नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है, क्लोरीन है, फ्लोरीन है, ये ना कह रहा है जी। तो जी हाँ, chlorine is the right answer, याद रखिएगा। किसका यूज किया गया था, क्लोरीन का। चलिए आगे बढ़ते हैं। ला पैट्री, ला पैट्री पूछा है फ्रांसीसी क्रांति के संदर्भ में को संदर्भित करता है। ला पैट्री पूछा फ्रांसीसी क्रांति के संदर्भ को संदर्भित करता है, तो नागरिकों का शासन है, पैतृक भूमि है, पूर्ण राजशाही का शासन है, नागरिक है, ये ना पूछा है जी। तो जी हाँ दोस्तों, क्या तो पैतृक भूमि इज द राइट आंसर, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है नहीं में से कौन सी लड़ाई हिटलर यूएसएसआर से हार गया था, कौन सी लड़ाई हिटलर यूएसएसआर से हार गया था? तो जी हाँ, स्टालिनग्राद का युद्ध हारा था, नारायण वध का युद्ध हारा था, पोलैंड का युद्ध लड़ा था, या डनकिर्क का युद्ध लड़ा था। तो ये ना पूछा है जी। तो जी हाँ दोस्तों, स्टालिनग्राद का युद्ध दोस्तों याद रखिएगा, स्टालिनग्राद का युद्ध जो था हिटलर किससे, तो सोवियत संघ से हार गया था, याद रखना है। तो यहां से पूछे तो बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े। तो जी हाँ दोस्तों, अगला कह रहा है नेपोलियन बोनापार्ट ने किस वर्ष स्वयं को स्वयं को फ्रांस का शासक घोषित किया था, ये ना पूछा है। नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा फ्रांस का शासक घोषित किया गया था, यहां से पूछा जा रहा है। चलिए तो आंसर क्या बताइए, तेरी से आंसर कीजिए भाई जी। तो जी हाँ दोस्तों, अठारह चार इज द राइट, बिल्कुल सही है, eighteen zero four is the right answer, याद रखना है। चलिए तो जी हाँ भाई जी, हम लोगों ने बहुत जबरदस्त की एक सौ अट्ठासी, यानी लगभग लगभग दोस्तों हमने हंड्रेड क्वेश्चंस कर लिए हैं, ठीक है ना। चलिए तो आज के लिए मैं इतना ही रखता हूं, आज का मैं सेशन यहीं तक रखता हूं। लेकिन सेशन को रखने से पहले आपको बता दूं, यानी यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ साथ में यदि लाइक नहीं किया तो भाई लाइक कर लीजिएगा। साथ साथ में टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किए हैं, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। और जी हाँ दोस्तों, bihar SSC inter level का यदि आप बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, लेवल का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं।
जी हाँ दोस्तों, bihar ssc inter level का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो जी हाँ दोस्तों, आपको अभी ऑफर चल रहा है, ऑफर चल रहा है और ऑफर में दोस्तों कोड क्या, तो जीतू कोड लगाना है, जीतू कोड लगाएं, इस कोड का यूज़ करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। करना कुछ नहीं है, करना सीधे सीधे गूगल पे जाना है। सबसे पहले गूगल पे जाना है, मान लीजिए सपोज दैट गूगल पे जाना है तो यहाँ पे आ गए हम लोग, गूगल पे आ गए, ठीक है ना। अब यहाँ पे गूगल पे आ गए, जैसे आपको डालना क्या तो टेक्स्ट बुक डाल दीजिएगा, टेक्स्ट बुक, ठीक है ना। जैसे मान टेक्स्ट बुक डॉट कॉम डालोगे, यहाँ पे देखिए दोस्तों, जब SuperCoaching पे क्लिक करना है, सीधे यहाँ पे बिहार एसएससी क्या लिखना है, बिहार एसएससी लिखना है, इसको सर्च मार देना है। जी हाँ भाई जी, जब सर्च मारिएगा, जब सर्च करेंगे तो जी हाँ दोस्तों, ये दोस्तों आपका क्या, तो ये आ गया आपका दोस्तों पूरी तरह से क्या तीन सौ उनचास रुपये में आपको दिखाई दे रहा है। ये bihar ssc inter level है, सुपर पैक में सारे बैच हैं, इसमें सारे बैच हैं, ये सारे बैच इसमें शामिल हैं, ठीक है ना, इसमें सारे बैच हैं। इसमें दोस्तों क्या सिर्फ BSSC inter level का बैच है, ठीक है ना। अब दोस्तों इसमें कैसे इसको क्लिक करना है, इसको क्लिक कर दीजिए। अगर ये परचेज करना है क्लिक करिए, सीधे क्लिक करना है। जब आप इसे क्लिक करेंगे ना जी, तो यहाँ पे ऐसे आएगा, खुलेगा। अप्लाई कूपन भी जाना है, bihar ssc कूपन कोड को हटा देना है, इसको हटाएंगे। यहाँ पे कूपन कोड क्या, तो जीतू लिखना है। जैसे ही जीतू लिखिएगा अप्लाई कर दीजिएगा। जब अप्लाई करिएगा ना जी, तो दो सौ सड़सठ रुपये में आपको मिला। कितने रुपए का, दो सौ सड़सठ का। तो जी हाँ दोस्तों, दो सौ सड़सठ रुपये में मात्र आपको बैच मिल रहा है। और इसमें क्या, तो पूरी मैथ की क्लास होगी, साथ साथ में क्या, तो रीजनिंग पूरा कंप्लीट होगा, जीके जीएस पूरा कंप्लीट होगा, साथ साथ क्या साइंस पूरा कंप्लीट कराएंगे। पूरा कोर्स दोस्तों कितने घंटे का है, तीन सौ आवर्स का कोर्स है, तीन सौ आवर्स का क्या तो कोर्स है। तो जी हाँ दोस्तों, कल से मैंने इसमें ज्योग्राफी शुरू कर दिया है, इसमें ज्योग्राफी मैंने शुरू किया है। अगर आप में कोई ऐसा स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना। और कोड याद रहेगा ना जी, कोड क्या तो जीतू कोड है, जीतू कोड है, याद रखना है, ठीक है ना। चलिए तो आज के लिए काफी, बाय, टेक केयर एंड जय हिंद दोस्तों।